Hello everyone, good morning. मैं शरद यादव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल glance Academy पर। दोस्तों, इस सीरीज में हम लोग आज डिस्कशन करेंगे फिर से vision ias की मंथली मैगजीन, जो कि हम लोग अगस्त दो हज़ार तेईस की मंथली मैगजीन को कवर कर रहे हैं। और हमने इससे पहले पॉलिटी सेगमेंट को कवर कर लिया, इंटरनेशनल रिलेशन को भी कवर कर लिया और इकोनॉमिक्स की भी लगभग तीन से चार क्लासेस हो चुकी हैं। और आज हमारी इकोनॉमिक्स की लास्ट क्लास रहेगी, जहां से आज हम इकोनॉमिक्स के टॉपिक्स को कवर कर लेंगे। फिर इसके बाद हम लोग एनवायरनमेंट और साइंस टेक्नोलॉजी और फिर बचे हुए जो भी टॉपिक होंगे उन सभी को रेगुलर कवर करेंगे। और इससे पहले आपको बताते चलूँ कि आप प्लेलिस्ट में जाएंगे अगर चैनल पर, तो वहाँ पे मई की आपको देखने को मिलेगी, जून की भी कवर कर दी गई है और साथ ही साथ जुलाई की भी कवर कर दी गई है। और ये अगस्त की सीरीज ऑलरेडी चल रही है। इसकी पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस तरीके के कंटेंट आपको मिलते रहते हैं। यहाँ पर free of cost current affairs पढ़ाई जाती है, साथ ही साथ आर ओ आर ओ के लिए टेस्ट सीरीज और घटना चक्र की सीरीज चलाई जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के लेक्चर को, और आज हम पढ़ेंगे इकोनॉमिक्स। तो कल की क्लास में हम लोगों ने कंप्लीट किया था लघु सिंचाई परियोजना से संबंधित जो रिपोर्ट्स आई थी छठी गणना, उस पर हमने डिस्कस किया था। और आज हम उसके आगे चलेंगे अपतटीय क्षेत्र खनिज विकास और विनियमन संशोधन अधिनियम दो हज़ार तेईस, जो ये राष्ट्रपति जी की मंजूरी इस पर मिल गई है, तो हम इस पर चर्चा करेंगे। और यहाँ से हम फिर आगे चिकित्सा वाला एक टॉपिक है उसको पढ़ेंगे और इसके बाद संक्षिप्त सुर्खियां जो है उनको हम कवर करते हुए चलेंगे। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि राष्ट्रपति महोदय ने अपतटीय क्षेत्र खनिज विकास विनियमन संशोधन अधिनियम दो हज़ार तेईस को मंजूरी दे दी है, यानी ये फाइनल तरीके से पास हो चुका है। अगर ये संशोधन किया गया है तो ये किस अधिनियम में संशोधन किया गया, इसका मतलब ये पहले से कोई अधिनियम रहा होगा, तो वो अधिनियम था दो हज़ार दो और इसी में संशोधन किया गया है। हालांकि यह क्या करेगा, भारत के प्रादेशिक जल, महाद्वीपीय मग्न तट, अनन्य आर्थिक क्षेत्र, अन्य समुद्री क्षेत्रों में खनिज संसाधनों के विकास तथा विनियमन का प्रावधान करता है। अब अगर ये सारी चीज़ आपको नहीं पता है तो इंडियन ज्योग्राफी की घटना चक्र सीरीज चलाई जा रही है, उसमें मैंने ऑलरेडी कवर किया है, इन सभी चीज़ों को बताया है, तो आप वहां से भी आप इसे देख सकते हैं। और साथ ही साथ वर्ल्ड ज्योग्राफी की भी क्लास चल रही है, उसे भी आप जरूर देखें। अब यहाँ बात आती है कि जो अपतटीय खनिज संसाधन होते हैं, हालांकि भारत में जो नौ राज्य होते हैं, जो आप यहाँ से देखेंगे दक्षिण इंडिया का मतलब साउथ इंडिया का जो पार्ट, तो ये जो नौ राज्य हैं असल में समुद्र तो इनके पास है, तो क्या ये राज्यों के केंद्र में आएगा? तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि अपतटीय संसाधन जो होते हैं समुद्र की गहराई में होते हैं, जो थोड़ी सी सीमा रेखा से दूर हटके, तो उस पर भारत की सरकार का अधिकार होता है, न कि राज्य सरकार का। अगर राज्य सरकार का होगा तो बॉर्डर डिस्प्यूट होगा, वाटर डिस्प्यूट होगा, दिक्कत आएगी और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी डिस्प्यूट क्रिएट हो जाएगा। इसीलिए इसको संघ के द्वारा विनियंत्रित मतलब विनियमित और नियंत्रित किया जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अपतटीय खनिज संसाधन किसके अंतर्गत आएगा, तो संघ सरकार इसको रेगुलेट करती है।
और बताया जाए आपको कि दो सौ मीटर से अधिक की गहराई पर गहरे समुद्र तल से खनिज भंडार को प्राप्त करने की प्रक्रिया अपतटीय खनन कहलाती है। अपतटीय खनन। अब जैसे मान लीजिए मैं आपको यहाँ पे एक छोटा सा भारत का इमेजेस बना के दे दूं और यहाँ पे मान लीजिए मुंबई हाई द्वीप पर, मुंबई द्वीप पर जो है कि यहाँ पे दो सौ मीटर की गहराई में जब समुद्र के गहरे तल पर जाके खनिज भंडारों को प्राप्त किया जाता है, उनका माइनिंग की जाती है, तो उसी को अपतटीय कहा जाता है, यानी कि तट से दूर हटके थोड़ा सा। यह मुख्य भूमि से समुद्र की ओर, समुद्र में बहुत दूर नहीं जाना है, बस थोड़ी सी दूर हटके समुद्री क्षेत्र को अपतटीय क्षेत्र कहते हैं। तो यह मुख्य भूमि से क्या होगा, समुद्र से समुद्र की ओर बढ़ेंगे जब थोड़ी सी दूरी हटके, तो वहां पे हम जब खनन करते हैं, माइनिंग करते हैं, तो उसे ही हम अपतटीय क्षेत्र कहते हैं। तो अब यहाँ पर हम देखेंगे कि दो हज़ार दो के बिल में क्या ऐसा था कि उसको चेंज किया गया दो हज़ार तेईस के बिल में। तो पहली चीज लाइसेंस प्रक्रिया की बात करेंगे। जो कंपनी अपतटीय खनन करती थी उनको दो हज़ार दो के अधिनियम में क्या प्रावधान मिलता था कि जो अब दो हज़ार तेईस के अधिनियम में मिलेगा। तो यहां से ये प्रीलिम्स के प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि हाल ही में जो किए गए अधिनियम संशोधन दो हज़ार तेईस में, उसमें नए प्रावधान कौन से जोड़े गए हैं, तो आपको चार स्टेटमेंट मिल जाएंगे और वहां से एक प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। यू पी एस सी ऐसे ही करके विधेयकों से या अधिनियमों से प्रश्न पूछती है, तो इसको समझ लेते हैं। देखिए दो हज़ार दो का जो अधिनियम था और ये दो हज़ार तेईस का, तो दो हज़ार दो में था पूर्व परीक्षण, अन्वेषण और उत्पादन के लिए अलग अलग लाइसेंस दिया जाता था। जैसे अगर कोई कंपनी कह रही है कि हमें टेस्टिंग करनी है, ठीक है, या हमें कोई खोज करनी है, या हम उसका प्रोडक्शन करना चाहते हैं, तो उसको अलग अलग करके लाइसेंस दिया जाता था। तो कंपनी अलग अलग लाइसेंस को अप्रूवल कराने के लिए अलग अलग स्तर पे पैसे भी देती थी, अलग अलग अपना टाइम भी देती थी, तो उससे कंपनी की लागत बढ़ जाती थी। अभी क्या हो रहा है कि अन्वेषण के साथ साथ आपको उत्पादन का भी अधिकार देने का लाइसेंस समग्र रूप से कंपोजिट लाइसेंस देने की प्रक्रिया शुरू की गई है दो हज़ार तेईस में। यानी कंपनी अगर कोई खोज कर रही है, किसी खनन का, किसी खनिज पदार्थ का खोज कर रही है, तो केवल खोज ही थोड़े करेगी, वो उसका प्रोडक्शन भी करेगी, तभी तो वहां पैसा इन्वेस्ट कर रही है। तो इसका मतलब है कि उसे बार बार लाइसेंस देने से बढ़िया है दोनों प्रक्रियाओं का लाइसेंस एक ही बार में दे दो। उसके समय की बचत होगी, उसके पैसे की बचत होगी, उसकी अंडर टेबल देने की प्रोसेस जो भ्रष्टाचार है वो खत्म होगी। तो ये एक परिवर्तन किया गया है। दूसरा, जो इसमें वैलिडिटी थी, उत्पादन पट्टा यानी प्रोडक्शन को लीज पे तीस वर्षों के लिए दिया जाता था और जिसे आगे बीस वर्ष तक नवीनीकृत किया जा सकता था। मान लो कोई कंपनी प्रॉफिट में चल रही है, उसने सोचा है तीस वर्ष तो हो गए, अब बीस वर्ष इसे और आगे बढ़वा लेते क्योंकि ये प्रॉफिट हमारा अच्छा चल रहा है। तो पचास वर्ष जब मैक्सिमम हो सकता है तो डायरेक्ट एक ही बार में आप पचास वर्ष दे दीजिए। दो हज़ार तेईस में ये प्रावधान किया गया, क्योंकि उसे दो जब वो तीस साल तक काम कर लेगी तो उसे अगले बीस वर्ष के लिए रिन्यूअल करने के लिए फिर से उसी प्रक्रिया को अपनाना पड़ेगा। पूरी की पूरी पेंडिंग होगी, पूरी पर्यावरणीय अनुमति लेनी होगी, भूमि अनुमति, लैंड एक्वायर, बहुत सारी चीजें उसे करनी पड़ेंगी।
नीलामी की प्रक्रिया में प्रशासनिक आवंटन के तहत उसे रियायती प्रदान की जाती थी, मतलब छूट दी जाती थी, लेकिन अब प्रतिस्पर्धात्मक बोली द्वारा निजी क्षेत्र को दो प्रकार के परिचालन अधिकार प्रदान किए जाएंगे, एक तो उत्पादन पट्टा और एक समग्र लाइसेंस। तो उत्पादन पट्टा जो मिलेगा वो पचास इयर्स के लिए मिलेगा और समग्र लाइसेंस अब अन्वेषण और उत्पादन दोनों के लिए दिया जाएगा। इससे प्राइवेट सेक्टर क्या होगा, आकर्षित होगा और प्राइवेट सेक्टर ज्यादा अच्छे से काम कर सकेगा। फिर वहीं आरक्षित क्षेत्रों में खनन की बात करेंगे तो यह विधेयक सरकार को उन अपतटीय क्षेत्रों को आरक्षित करने की अनुमति देता है जो किसी भी परिचालन अधिकार के तहत नहीं आते हैं। लेकिन अब जो दो हज़ार तेईस का है, यह प्रशासनिक अधिकारी को अनुमति देता है कि वह सरकार या सरकारी कंपनी को एक समग्र लाइसेंस या उत्पादन पट्टा दे सकता है। तो यहाँ पर ये हो गया। वहीं दो हज़ार तेईस में कुछ नए प्रावधान और ऐड किए गए अलग से। अभी तो क्या था कि दो हज़ार दो के प्रावधानों में बस थोड़ा बहुत संशोधन किया जा रहा था, लेकिन कुछ ऐसे प्रावधान नए जोड़े गए हैं जो दो हज़ार दो में नहीं थे। तो उसमें एक था परमाणु खनिजों का खनन। केवल सरकार या सरकारी कंपनी को ही अन्वेषण, उत्पादन, समग्र लाइसेंस दिए जाएंगे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा दोस्तों प्रीलिम्स के लिए, आपके यूपीएससी दो हज़ार चौबीस के लिए। पूछा जा सकता है कि परमाणु संबंधी जो खनिज पदार्थ करने हैं, उनका जो खनन करना है अगर हमें अपतटीय क्षेत्रों से, तो उसका खनन क्या प्राइवेट सेक्टर कर सकता है? अभी आपने देखा कि निजी क्षेत्र को आकर्षित किया जा रहा है, उनको लाइसेंस दिया जा रहा है, लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि परमाणु खनिज है जो कि परमाणु बम तैयार कर सकते हैं, एटॉमिक पावर मिल सकती है, तो प्राइवेट सेक्टर को ये चीज नहीं दी गई है। ये केवल यहाँ पर वर्ड लगा हुआ है और केवल वाले वर्ड अक्सर जो है कि आपके प्रश्न गलत कराते हैं। तो केवल सरकार या सरकारी कंपनी, अब जो भी सरकारी कंपनी होगी जो सरकार के नियंत्रण में चल रही होगी, केवल वही इसका अन्वेषण कर सकती है, उत्पादन कर सकती है और समग्र लाइसेंस प्राप्त कर सकती है। तो ये वाली लाइन आपको याद रखनी है। वहीं अपतटीय क्षेत्र खनिज ट्रस्ट एक निर्मित किया जाएगा जो कि भारत के लोकलेखा के तहत फंड्स का प्रबंधन करेगा, ठीक है, और ये गैर व्यपगत प्रकृति का होगा। गैर व्यपगत का मतलब होता है कि जो भी फंड अगर किसी पर्टिकुलर वित्तीय वर्ष के लिए जारी किए गए, अगर उस वित्तीय वर्ष में वो पूरा पैसा खर्च नहीं हुआ तो वो पैसा प्रधानमंत्री राहत कोष या संचित निधि में वापस नहीं जाएगा, बल्कि वो अगले वर्ष उसी वित्तीय वर्ष के साथ काम करने लगेगा। तो इसे हम गैर व्यपगत कहते हैं। तो ये दो नए पॉइंट जोड़े गए हैं। लेकिन अब हम बात करते हैं कि अगर ये सारी चीजें थी तो संशोधन करने की क्या आवश्यकता थी। तो दो हज़ार दो और दो हज़ार तेईस में अगर आप देखोगे तो बहुत ज्यादा चीजें तो चेंजेस नहीं की गई। दो हज़ार दो में ये था कि अन्वेषण के लिए अलग, उत्पादन के लिए अलग लाइसेंस दिया ही जाता था, लेकिन अब दो हज़ार तेईस में समग्र लाइसेंस की बात आ गई। दो हज़ार दो में तीस साल और फिर बीस साल के लिए नवीनीकृत किया जाता था पट्टे को, लेकिन अब पचास साल के लिए कर दिया गया एक ही साथ। तो परिवर्तन तो कुछ खास हुआ नहीं। तो देखते हैं हम संशोधन की आवश्यकता ऐसी क्यों पड़ी कि सरकार को इसे संशोधित करना पड़ा।
तो अपतटीय खनिज संपदा का उपयोग करने के लिए अब तक अपतटीय क्षेत्रों में किसी भी प्रकार की खनन गतिविधि नहीं की गई है, जबकि भारत को अब नए नए खनिजों और खनन की आवश्यकता है, क्योंकि अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा करना है, इसीलिए यहाँ पर अब खनन की आवश्यकता को बढ़ावा दिया गया। और जो परिचालन के अधिकार थे, जो लाइसेंस वगैरह दिए जाते थे, उनको आवंटित करने में पारदर्शी कानूनी ढांचे का अभाव भी था। तो अब यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंसी को क्रिएट किया गया है कि अब किसी भी प्रकार का न तो घूस ली जाएगी, न भ्रष्टाचार होगा। जिसकी क्षमता होगी कंपनी की, उसको हम क्या करेंगे, लाइसेंस देंगे और पारदर्शी कानून का पालन होगा। वहीं निजी क्षेत्र की भागीदारी को प्रोत्साहित करने के लिए प्रतिस्पर्धा बोली का अब प्रावधान जो पहले नहीं था, वो अब जो है कि प्रतिस्पर्धा रहेगी, जिससे हमें आवश्यक विशेषज्ञता और प्रौद्योगिकी दोनों प्राप्त हो सकेगी। तो प्राइवेट सेक्टर को भी हम बढ़ावा दे रहे हैं, मैंने दो हज़ार तेईस के बिल में बताया। वहीं खान और खनिज विकास विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन के अनुरूप इसको बनाया गया, क्योंकि जो अभी तक खनिज बेल्ट आदि की नीलामी सुनिश्चित करके तटवर्ती खनिज संपदा के प्रभावी उपयोग में हमें मदद मिल सकेगी। तो ये इन दो तीन कारणों की वजह से हमने संशोधन किया। लेकिन बात वही आती है कि आज तक भारत ने कोई भी समुद्री खनन गतिविधि नहीं की, अगर ऐसा बताया जा रहा है अपतटीय खनिज संपदा को लेके, तो उसके कुछ परिणाम भी अच्छे थे। पर्यावरण से संबंधित कोई प्रॉब्लम नहीं आई, समुद्री इकोसिस्टम से परिवर्तित नहीं हुई समस्या। लेकिन अब जो है कि यहाँ पर एक नई चिंताएं समझ में आ रही हैं, नई चुनौतियां सामने आ रही हैं, जो कि पहली है पर्यावरणीय प्रभाव। भाई अगर आप खनन करोगे तो इससे तट के किनारे जो समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र है, कोरल जो पारिस्थितिकी तंत्र, इन सभी के लिए संकट बढ़ेगा और इससे प्रजातियों के विलुप्त होने की भी संभावना बढ़ेगी, क्योंकि समुद्र में जब आप माइनिंग करोगे, बड़ी बड़ी मशीनें लगाओगे, ड्रिल करोगे, तो ध्वनि भी पैदा होगी और जिससे समुद्री प्रदूषण दोनों ही बढ़ेगा। तो इससे तट के किनारे पाई जाने वाली जैसे मछलियां हो गई, या जो है कि आपकी प्रवाल भित्तियां हो गई, या और भी जो खनिज संसाधन मिलते हैं, समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र है, वो सब डिस्टर्ब हो जाएगा। और डिस्टर्ब होने की वजह से हमारी इकोलॉजिकल जो है कि क्लाइमेटिक चेंज और इकोलॉजिकल प्रॉब्लम और बढ़ जाएगी। तो ये एक समस्या है। दूसरा, सामाजिक आर्थिक प्रभाव भी पड़ेगा, क्योंकि जिन लोगों की आजीविका समुद्र पर निर्भर है वो खतरे में पड़ जाएगी। अब समुद्र में वो लोग क्या कर सकते हैं? आपने शिप देखा होगा, शिप को पकड़ते हैं, घोंघा पकड़ते हैं, मछली पकड़ते हैं, इस तरीके की जो उत्पादन कार्यों में लगे होते हैं छोटे छोटे। लेकिन जब वहां पे बड़ी बड़ी प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां माइनिंग कर रही होंगी तो वैसे भी आसपास किसी भी व्यक्ति को आने जाने की मनाही हो जाएगी, क्योंकि कंपनी मना कर देगी। और ऐसे में जो व्यक्ति उस तट के किनारे मत्स्य पालन करता था, उद्योग करता था छोटे छोटे, वो सब उनके खतरे में आ जाएंगे। विशेषकर मछुआरे ज्यादा प्रभावित होंगे, भाई मछुआरे प्रभावित हो जाएंगे।
आगे देखते हैं, आर्थिक व्यवहार्यता की बात करेंगे तो तटवर्ती खनिजों की तुलना में अपतटीय खनिजों को निकालना महंगा होता है। अब यहाँ पर आप समझ लीजिए, अब यहाँ पर आपको ये समझना होगा कि कह रहा है अपतटीय खनिज निकालना महंगा होता है, क्योंकि देखिए समुद्र से कुछ दूरी पर हटके हम लगभग दो सौ मीटर की गहराई पर जाके अपतटीय खनिजों को निकालते हैं। कितने मीटर की गहराई पर निकालते हैं दोस्तों? दो सौ मीटर की। और ये तट से थोड़ा सा दूर हटके हम निकालते हैं। जबकि तटवर्ती खनिज क्या होते हैं, जो आपके तटों के समीप होते हैं, जो एकदम तट के समीप होते हैं, तो इनकी लागत कम होती है। तो एक तो ये भी एक प्रॉब्लम्स आएगी, जब खनिज महंगा होगा तो जब उसका मार्केट में यूज होगा, प्रयोग होगा, तो कहीं ना कहीं वो उसकी कीमत भी बढ़ाएगा। और सहकारी इकाइयों को विशेषाधिकार, केंद्र द्वारा आरक्षित खनिज वाले क्षेत्रों में सरकार या सरकारी कंपनियों या निगम को प्रतिस्पर्धी बोली के बिना ही परिचालन अधिकार मिल जाएगा। मतलब कोई भी कंपटीशन नहीं, कोई नीलामी नहीं, क्योंकि सरकारी संस्था के द्वारा ही कुछ खनिजों को जो है कि सरकार निकाल सकती है। जैसे जैसे यहाँ पर तो अभी हमने देखा कि परमाणु खनिज, जिसपे केवल और केवल केंद्र सरकार या फिर सरकारी कंपनियां ही बस उस पर माइनिंग का काम कर सकती हैं। और भी इसी तरीके की कुछ लिस्ट होगी जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट थी वो उसने बता दी यहाँ पर। तो इस तरीके से ये भी एक प्रॉब्लम्स है। हालांकि चलिए अब हम बात कर लेते हैं जरा भारत की अपतटीय संपदा के बारे में। तो भारत की जो तटीय रेखा है वो सात हज़ार पाँच सौ सत्रह, कितनी लगभग दोस्तों, सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर की लंबी तटरेखा है नौ राज्यों में। अब नौ राज्यों में अगर आप शुरुआत करेंगे इस तरीके से तो गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक है, केरल है, तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश, फिर उसके ऊपर आप देखोगे ओडिशा है, फिर पश्चिम बंगाल है। तो टोटल ये आपके नौ राज्य हो गए और चार इसमें केंद्र शासित प्रदेश भी हैं। यहाँ पे आपका दमन एंड दीव आ जाएगा, दादरा एंड नागर हवेली आ जाएगा, फिर यहाँ लक्षद्वीप आ जाएगा, यहाँ पुदुचेरी आ जाएगा, यहाँ पे अंडमान निकोबार द्वीप समूह आ जाएंगे। तो इस तरीके से चार यूनियन टेरिटरीज में और तेरह सौ बयासी द्वीपों की सीमा भी यहाँ पर शामिल है, छोटे छोटे जो आइलैंड हैं। और ई ई जेड लगभग बीस लाख वर्ग किलोमीटर यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो होता है, इसकी बात अगर हम करें तो ये भी इसमें आता है। और गुजरात और महाराष्ट्र के तटों पर ई ई जेड के भीतर चूना मिट्टी प्राप्त होती है। केरल तट पर निर्माण करने वाली रेत, वो रेत क्या होती है दोस्तों? वो रेत मोनोजाइट होती है। क्या होती है? तो मोनोजाइट हमें प्राप्त होती है, जहां से थोरियम के भंडार मिलते हैं और थोरियम एक परमाणु ईंधन के रूप में काम करता है। पश्चिमी और पूर्वी महाद्वीपीय मार्जिन में आपको फास्फाइट मिलेगा। अंडमान सागर और लक्षद्वीप सागर में पॉलीमेटेलिक फेरामैंगनीज नोड्यूल्स और क्रस्ट मिलती है। तो आप देखेंगे कि भारत जो है कि अपतटीय संसाधनों से काफी संपन्न है। हालांकि इस पे थोड़ी सी चुनौती यही है कि वो महंगा पड़ेगा और भी सामाजिक आर्थिक प्रभाव पड़ेंगे, पर्यावरणीय प्रभाव पड़ेंगे। तो ये सभी चीजों को हमने डिस्कस किया। तो अब हमारा अगला टॉपिक है दोस्तों, यहाँ पर जो हमारा टॉपिक है वो है चिकित्सा या आरोग्य, चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन। यानी जैसे अगर हम विदेशों में जाते हैं जब कोई थेरेपी कराने या इलाज कराने, तो एक तरीके से हम केवल इलाज कराने ही नहीं जाते, इलाज कराने के साथ साथ हम और भी चीज़ें वहाँ पे घूमते हैं टूरिस्ट के रूप में, तो टूरिज्म डेवलपमेंट होता है। उसी तरीके से भारत में जब कोई पड़ोसी देश या कोई छोटे देशों या बड़े देशों के लोग जब भारत में इलाज कराने आते हैं तो इलाज कराने के साथ साथ वो प्राकृतिक पर्यावरण में घूमते भी हैं, टूरिज्म का विकास होता है। मैं आपको बता दूं कि चलिए अभी मैं आपको बताऊंगा उसकी वैल्यूज़ जो चिकित्सा संबंधित है, मैं अभी आपको बताऊंगा एक एग्जाम्पल जो मेरे साथ हुआ था उसकी बात करूंगा। देखिए, गृह मंत्रालय ने वीज़ा की एक नई श्रेणी, गृह मंत्रालय ने वीज़ा की एक नई श्रेणी शुरू की है, आयुष वीज़ा। अर्थात जो भी भारत में आता था, चाहे वो एजुकेशन लेने आता हो, चाहे वो काम करने आता हो, चाहे वो डोमेस्टिक डायस्पोरा के रूप में आए या फिर वो एन आर आई के रूप में आए या वो घूमने आएगा, तो अलग अलग वीज़ा बनते थे उसके कि अगर आप भाई भारत में घूमने जा रहे हो तो टूरिस्ट वीज़ा बनेगा, अगर आप भारत में किसी पर्टिकुलर काम से रिसर्च डेवलपमेंट करने जा रहे हो तो आपका साइंटिस्ट वीज़ा बन जाएगा, अगर आप भारत में काम करने आ रहे हो एन आर आई के रूप में तो उसका अलग वीज़ा होगा। इसी तरीके से अब भारत में आप अगर इलाज कराने आ रहे हो तो आपका एक आयुष वीज़ा बनेगा। इसकी घोषणा की गई गृह मंत्रालय के द्वारा, जिससे क्या होगा, भारत आने वाले विदेशी नागरिकों को सुविधा प्रदान की जाएगी और भारत में चिकित्सा और आरोग्य या कल्याण पर्यटन को आसान बनाया जाएगा। तो भारत में चिकित्सा की पद्धति को आगे बढ़ाया जाएगा। अब आप कहोगे सर चिकित्सा की पद्धति तो विदेशों में बहुत अच्छी अच्छी, भारत में क्यों आएंगे? तो भारत, चाइना जैसे देशों में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे प्राकृतिक चिकित्सा, आयुर्वेदिक चिकित्सा का बहुत तेजी से प्रभाव बढ़ता जा रहा है और लोगों की भी ये मांग है कि अब हम आयुर्वेदिक चिकित्सा की ओर बढ़ें। और आपको पता है दुनिया में आयुर्वेदिक चिकित्सा का सबसे अच्छा जो प्रयोग किया वो चरक महोदय ने किया, जो हमारे भारतीय हैं। चरक को देख लीजिए, धन्वंतरी को देख लीजिए, सुश्रुत को देख लीजिए, इन सभी ने जो है कि आयुर्वेद चिकित्सा को बहुत प्रमुखता दी है। तो इसी तरीके से वीजा मैनुअली दो हज़ार उन्नीस में विभिन्न अध्यायों में आवश्यक संशोधन किए गए और इससे भारत में मेडिकल वैल्यू ट्रैवल को बढ़ावा मिलेगा, मेडिकल वैल्यू के साथ ट्रैवल को बढ़ावा मिलेगा और यह पारंपरिक भारतीय चिकित्सा को वैश्विक बनाने के हमारे प्रयास को मजबूत करेगा। जो आज हम लोग यूनानी या एलोपैथी दवा से हटकर हम आयुर्वेद चिकित्सा की ओर आगे बढ़ रहे हैं, तो इसका जो पारंपरिक चिकित्सा पद्धति है इसे हम वैश्विक स्तर पे स्टैब्लिश कर सकेंगे। जैसे हमने योगा को स्टैब्लिश कर लिया, हमने यू एन ओ में योगा डे मनवाया, यानी इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया जाता है। इसी तरीके से हम पारंपरिक चिकित्सा को भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक पहचान देना चाहते हैं ताकि भारत की डिमांड बढ़े और भारत में इससे बहुत सारा टूरिज्म और रोजगार क्रिएट हो सकेगा। आयुष क्या है, आप इसको देखिए, A Y U S H, Ayush क्या है? तो आयुर्वेद है, योग है, प्राकृतिक चिकित्सा है, ठीक है, और साथ ही साथ यूनानी चिकित्सा है, सिद्ध और होम्योपैथी, इन सभी के लिए एक संक्षिप्त शब्द दिया गया है। ध्यान दीजिएगा, इन सभी के लिए संक्षिप्त शब्द दिया गया आयुष। तो इतनी प्रकार की प्राकृतिक चिकित्सा होती है। आप जब नॉर्थ ईस्ट में जाते होंगे, नेपाल मतलब नेपाल में कहूँ, आसाम में, मेघालय में, सिक्किम में, अरुणाचल प्रदेश में, जब आप पूर्वोत्तर भारत में जाते हैं तो वहां आपको एक सोवा रिग्पा नाम की एक पद्धति देखने को मिलती है, जो चिकित्सा की पद्धति है। आप देखोगे इसमें काढ़ा पिलाया जाता है, एक जल गर्म किया जाता है जिसमें पूरी बॉडी पे लेप किया जाता है। आप अक्सर कोरियाई मूवी में भी देख सकते हो, इंडिया के भारत भी यह पद्धति चलाई जाती है, लद्दाख वगैरह में भी देखने को मिलती है। तो ये सोवा रिग्पा एक पद्धति है जिससे लोग सही होते हैं, जिससे लोगों की बीमारी दूर होती है। तो ये चिकित्सा की पारंपरिक पद्धति है, तो इस पद्धति को बढ़ाना है यहाँ पर। अब जरा और यहाँ पर हम समझते हैं कि चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन के बारे में। तो चिकित्सा पर्यटन एक ऐसा पद है जिसका उपयोग स्वास्थ्य सेवाओं की तलाश में अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की आवाजाही का वर्णन करने के लिए है, और ये सेवाएं ऐच्छिक सर्जरी, जटिल सर्जरी आदि भी इसमें शामिल होती है, यानी हर प्रकार की यहाँ पे शामिल रहेगी सर्जरी। और आरोग्य पर्यटन की बात करें तो वेलनेस टूरिज्म वस्तुतः किसी व्यक्ति के कल्याण को बनाए रखने और उससे बढ़ाने से जुड़ी यात्रा है। मतलब लोग अगर आते हैं तो कम से कम उस व्यक्ति का कल्याण हो, शारीरिक मानसिक रूप से वो किसी व्याधि में ना हो, मतलब किसी संकट में ना हो, किसी रोग में ना हो, और कम से कम उसके सुखमय जीवन को और बढ़ाया जा सके। जैसे शारीरिक तनाव, मानसिक तनाव, आध्यात्मिक, पर्यावरणीय, ये सभी चीजें खत्म करके आरोग्यता की ओर आगे बढ़ना है, आरोग्य की ओर आगे बढ़ना है। बात करेंगे चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन, ये वेलनेस इकोनॉमी का हिस्सा है। और अगर हम इसके रोड मैप की बात करें तो इसमें एक संस्थागत ढांचा प्रदान किया जाएगा, चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन के लिए एक परिवेश बनाया जाएगा, इकोसिस्टम, और एक ब्रांड विकसित करना, गुणवत्ता आश्वासन सुनिश्चित करना। अब जैसे ब्रांड के रूप में अगर मैं बात करूं, वर्तमान में पतंजलि क्या है, एक ब्रांड ही तो है। अब आप कहोगे सर पतंजलि के प्रोडक्ट बहुत अच्छे होते हैं, कुछ लोग कहेंगे सर प्रोडक्ट बहुत खराब होते हैं। बात वो नहीं है पतंजलि का प्रोडक्ट अच्छा है कि खराब है, वो मैटर नहीं करता। लेकिन जब भी आपके दिमाग में पतंजलि शब्द आता है कि चलो पतंजलि देख लेते हैं, या बाबा रामदेव को देख लेते हैं, या आचार्य बालकृष्ण को देख लेते हैं जो बाबा रामदेव जी के सहयोगी हैं, जो दवाओं के बारे में खोज करते हैं, तो हमारा पहला विचार आता है कि पतंजलि का मतलब हो गया आयुर्वेद। क्या मतलब हुआ? आयुर्वेद। ठीक है, गलत लिख दिया मैंने आयुर्वेद। क्या विचार आता है? आयुर्वेद। या फिर जब हमें आयुर्वेदिक इलाज कराने की बात होती है तो हम सबसे पहले फोकस करते हैं किस पे, कि चलो पतंजलि में दिखा देते हैं या रामदेव के डॉक्टर को दिखा देते हैं। तो ये एक ब्रांड बना दिया गया कि अगर व्यक्ति आयुर्वेद नाम के बारे में सोचे तो पतंजलि को हम सबसे पहले प्रेफर करें, पतंजलि चिकित्सालय को प्रेफर करें, पतंजलि प्रोडक्ट को प्रेफर करें। तो इसी तरीके से हालांकि पतंजलि के सिवा और भी बहुत सारे ब्रांड हैं जो आयुर्वेद से संबंधित हैं, लेकिन हमारे दिमाग में ब्रांडिंग ऐसी हो गई है, तो ऐसी और नई नई ब्रांडिंग तैयार करनी है जो मुख्यतः दो रणनीतियों पर काम करेंगे, दो स्तंभों पे। एक online medical value travel portal स्थापित करके डिजिटलकरण को सक्षम बनाया जाएगा, दूसरा एम वी टी यानी मेडिकल वैल्यू ट्रैवल के लिए पहुंच में वृद्धि करना भी होगा। और इस संस्थागत ढांचे के लिए राष्ट्रीय चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन संवर्धन बोर्ड भी गठित किया जाएगा, संवर्धन बोर्ड भी गठित किया जाएगा।
अब भारत के लिए चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन का महत्व क्या है? सबसे पहली चीज, आरोग्य और वैकल्पिक इलाज की मांग लगातार बढ़ती जा रही है। भाई आज हम भारत में ही देख लें, बहुत सारे जो अंग्रेजी दवाइयों से पीड़ित लोग हैं वो अब कहते हैं मुझे अंग्रेजी दवाई नहीं खानी है, क्योंकि इससे मेरी एक बीमारी तो सही होती है लेकिन शरीर में दस बीमारियां और बन जाती हैं, तो मैं आयुर्वेदिक चिकित्सा की ओर मांग करूंगा, आयुर्वेदिक चिकित्सा की ओर चलते हैं। तो ये एक डिमांड हो रही है। विकसित देशों में लंबी प्रतीक्षा अवधि देखने को मिलती है, क्योंकि विकसित देशों में क्या होती है, काफ़ी लंबी वेटिंग होती है, सर्जरी के लिए काफ़ी लंबा समय मिलता है, ऑपरेशन करने के लिए दो दो तीन तीन महीने की अपॉइंटमेंट मिलती है। तो ये सब चीज़ें देखते हुए लोग भारत में आ सकते हैं। और अविकसित चिकित्सा सुविधा वाले देशों में इसकी मांग ज़्यादा है, यानी जो बहुत पिछड़े हुए देश हैं। अब यहीं पर मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं दोस्तों अफगानिस्तान का, ठीक है। अफगानिस्तान का, मैं दिल्ली में रहता था तो दिल्ली में ट्रैवल कर रहा था, तो एक दिन मुझे अफगानिस्तान से एक फैमिली मिली जो देखने में कद काठी में खूब लंबी चौड़ी थी। मैंने उससे पूछा जो है कि भाई यहाँ कैसे, हालांकि वो अंग्रेजी बोल रहा था थोड़ा बहुत, तो हिंदी तो नहीं समझ पा रहा था, लेकिन अंग्रेजी मेरी थोड़ी बहुत बात हुई, क्योंकि मेरी भी अंग्रेजी दोस्तों वही कपिल शर्मा की तरह अंग्रेजी है, टूटी फूटी अंग्रेजी, लेकिन हम एक दूसरे की भावनाओं को समझ पा रहे थे। तो वो अपने एक बच्चे का ऑपरेशन कराने के लिए आया और मैंने कहा कि आप अफगानिस्तान से भारत आए हो, जबकि अफगानिस्तान के पास पाकिस्तान पहले पड़ता है, आप पाकिस्तान में इलाज करा लेते। तो उसका एक ही रिप्लाई था कि पाकिस्तान जो है कि बहुत बेहतर कंट्री नहीं है, बहुत अच्छी सुविधाएं नहीं है वहाँ पे, चिकित्सा सुविधा ना वहाँ पे आयुर्वेदिक सुविधा है ना अंग्रेजी सुविधा है, बहुत अच्छी सुविधाएं वहाँ पर नहीं है। तो भारत की ये एक छवि है कि भारत की बाहर जो अविकसित देश है, छोटे छोटे देश हैं, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, तिब्बत हो गया, मंगोलिया हो गया, अफगानिस्तान हो गया, श्रीलंका हो गया, मालदीव हो गया, म्यांमार हो गया, नॉर्थ ईस्ट के देश हो गए, जितने भी छोटे छोटे देश हैं ये भारत में इन सब चिकित्सा की पद्धति का प्रयोग करने आ सकते हैं, उनका अवसर लेने आ सकते हैं। तो ये आप देखेंगे। वही बेहतर कनेक्टिविटी चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन के लिए बेहतर अवसर प्रदान करेगी, जैसे उड़ान योजना। अब मान लीजिए भूटान का व्यक्ति सबसे पहले भारत के किस क्षेत्र में प्रवेश करेगा, अगर देखा जाए सबसे नियरेस्ट बिंदु तो सिक्किम में प्रवेश करेगा, और सिक्किम में उड़ान योजना के तहत यानी कि फ्लाइट पकड़ के वो दिल्ली आ सकता है, या उधर से नॉर्थ ईस्ट एरिया में जा सकता है, अरुणाचल में, आसाम में, जहां पर वो अपनी आरोग्य चिकित्सा करा सकता है। साथ ही साथ वृद्ध आबादी वाले देशों से मांग, जैसे जापान आपका बूढ़ा होता हुआ देश है, इंडोनेशिया आपका बूढ़ा होता हुआ देश है, साउथ कोरिया आपका बूढ़ा होता हुआ देश है, चाइना बूढ़ा होता हुआ देश है, तो इन देशों में इसकी डिमांड बढ़ रही है। और जबकि भारत में उपचार की लागत कम है, उच्च गुणवत्ता वाली चिकित्सा देखभाल मिलती है और संचार में भी आसानी है। तो ये सभी चीज़ें चिकित्सा और आरोग्य पर्यटन का महत्व भारत के लिए लगातार बढ़ता जा रहा है। लेकिन इसके बावजूद भी भारत में इन सब चीज़ों के समक्ष चुनौतियां हैं, जैसे मलेशिया, थाईलैंड, सिंगापुर जैसे क्षेत्रीय प्रतियोगिता देखने को मिलती है। आपने नॉर्थ कोरिया की वेब सीरीज देखी होगी, या मतलब साउथ कोरिया की सॉरी, या फिर आप कोरियन वेब सीरीज देखिए, या आप थोड़ा सा चाइनीज पैटर्न में मूवी देखेंगे तो वहां आप देखेंगे कि इन देशों में आज भी आरोग्य चिकित्सा होती है, यानी आज भी आयुर्वेदिक चिकित्सा पैटर्न को अपनाया जाता है। तो इनसे हमारी एक कंपटीशन हो रहा है क्षेत्रीय स्तर पे। और अंतर्राष्ट्रीय मान्यता की भी हमारे यहाँ कमी है। जो मान्यता प्राप्त अस्पतालों की संख्या अपेक्षाकृत भारत में कम है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे एक रेटिंग देते हैं। जैसे मैंने आपको मूडीज वाला टॉपिक बताया था इकोनॉमिक्स की पहली क्लास में, मूडीज टॉपिक बताया था कि जब रेटिंग ही हमें खराब मिलेगी तो विदेशों से व्यक्ति आने में हिचकिचाता है, तो हमारी अंतर्राष्ट्रीय मान्यता में कमी है। और बीमाकर्ता द्वारा विदेशी चिकित्सा देखभाल कवर नहीं किया जाता है। जो बीमा करता है, जो एल आई सी एजेंट है, वो विदेशी चिकित्सा देखभाल को कवर नहीं करते। आपके पास जितने भी एल आई सी करने वाले लोग आते हैं या जो भी बीमा करने वाली कंपनी आती है मेडिकल से, वो क्या कहेंगी कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए, अठारह वर्ष की उम्र होनी चाहिए, आपकी पूरी फैमिली का प्लान कवर किया जाएगा इसमें। लेकिन जो व्यक्ति विदेशी चिकित्सा लेना चाहता हो, यानी दूसरे देश से भारत में आ रहा हो, उसे इस प्रकार की कोई सुविधा नहीं है। बल्कि भारत का व्यक्ति अगर विदेश में जाके कोई सुविधा ले रहा हो और उसका वहां पे लाखों रुपए खर्च हो गया, तो वो कंपनी क्लेम नहीं कर सकता कि भाई कंपनी ने कहा था और मुझे कम से कम दस लाख रुपए मिल जाने चाहिए, क्योंकि विदेशी चिकित्सा को नहीं मान्यता देते हैं। और कुशल जनशक्ति की कमी भी है, यानी हमारे यहाँ स्किल्ड लेबर की कमी देखने को मिलती है। बिचौलियों द्वारा बहुत सारा शोषण होता है। आप अस्पतालों में जाइए और वहां से जब डॉक्टर आपके पर्चे पे दस बारह दवाइयां लिख देता है, तो आप देखोगे वहां पे बाहर मेडिकल वाले खड़े होते हैं, कहते हैं अरे माता जी हमारे यहाँ से आइए, बारह परसेंट की छूट मिलेगी, अरे भाई साहब हमारे यहाँ से दवाई ले लीजिए, आपको बीस परसेंट की छूट मिलेगी। डॉक्टर भी बताता है कि आपको बाहर हॉस्पिटल के निकलना है, सामने जाना है, बाएं जाना है, वहां पे ये नाम का मेडिकल होगा और वहां से आप दवाई ले लीजिएगा, क्योंकि डॉक्टर का भी उस मेडिकल पे कमीशन है। तो बिचौलियों के द्वारा शोषण हो रहा है। जो दवाई हजार रुपये मिल सकती थी वो आपकी दवाई चार हजार में मिल रही है। समान शुल्क संरचना का अभाव देखने को मिलता है। विदेशी रोगियों की बिलिंग में पारदर्शिता की कमी होती है। रोगियों को रेफर करने वाले हॉस्पिटल अधिक पैसे मांग करते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि विदेशी बहुत सारे पैसा लेके आए हैं यहाँ इलाज कराने, तो इनसे महंगा पैसा ले लो। अरे दोस्तों, ऐसी बात होती तो भारत से भी ज़्यादा विकसित देशों में चले जाते अगर उनके पास ज़्यादा पैसा होता। वो तो खुद इसलिए आए हैं कि एक न्यूनतम पैसे में भारत में अच्छा इलाज मिल सकता है। तो आप फिर इस तरीके का काम ना करिए, पैसा अधिक मत लूटिए। तो अब इन सभी समस्याओं को देखते हुए हम आगे की राह पर डिस्कस करें तो चिकित्सा उपकरणों के आयात में छूट और प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। चिकित्सा आरोग्य पर्यटन कूटनीति पर भी ध्यान देना चाहिए, जिससे प्रवासी भारतीयों को आकर्षित किया जा सके। सहायक बुनियादी ढांचे का विकास किया जाना चाहिए और अस्पतालों और आरोग्य केंद्रों का मजबूती से विनियमन सुनिश्चित किया जाना चाहिए, ताकि यह देखा जाए कि शोषण या अधिक शुल्क की वसूली तो नहीं की जा रही है, इसको कम किया जाए। और हितधारकों के बीच लिंकेज और समझ स्थापित करने की आवश्यकता भी है। हालांकि सरकार ने इसमें बहुत सारी पहल शुरू की है, जैसे बाजार विकास सहायता शुरू की गई है, राष्ट्रीय आयुष मिशन जिसे दो हज़ार चौदह में ही लॉन्च किया गया था, आयुष में सूचना, शिक्षा और संचार को बढ़ावा देने की बात की गई और अस्पतालों और स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं के लिए राष्ट्रीय प्रत्यायन बोर्ड की भी व्यवस्था की गई। तो सरकार भी लगातार एफर्ट कर रही है और इसी में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पे, ये आपका इंपॉर्टेंट इसलिए कह रहा हूँ कि आपके आर ओ के एग्जाम में पूछ सकता है करंट अफेयर्स, आपके यू पी एस सी के करंट अफेयर्स में पूछ सकता है दो हज़ार चौबीस, या फिर आपके यूपी पीसीएस में भी पूछा जा सकता है दो हज़ार चौबीस में। तो समझिएगा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और आयुष मंत्रालय ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और आयुष मंत्रालय ने गुजरात के गांधीनगर में प्रथम डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन आयोजित किया। मतलब पहली बार डब्ल्यू एच ओ का, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो पहला जो है कि पारंपरिक चिकित्सा से संबंधित एक वैश्विक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, वो कहाँ पे किया गया? आपके गांधीनगर में किया गया। It means कि भारत में किया गया। और थीम थी सभी के लिए स्वास्थ्य और कल्याण की ओर, सभी के लिए स्वास्थ्य और कल्याण की ओर। इसका उद्देश्य था साक्ष्य आधारित पारंपरिक, पूरक और एकीकृत चिकित्सा की क्षमता का दोहन किया जा सके पारंपरिक स्तर पे, जहां से गुजरात घोषणा पत्र एक जारी किया गया जिसमें कुछ आउटकम दस्तावेज जारी किए डब्ल्यू एच ओ ने कि स्वदेशी ज्ञान, जैव विविधता और टी सी I am जैसी वैश्विक प्रतिबद्धताओं की पुष्टि की गई। सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज यानी यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज और स्वास्थ्य से संबंधित सभी सतत विकास लक्ष्यों के समर्थन में साक्ष्य आधारित टी सी I am के हस्तक्षेप, वहीं वैश्विक, क्षेत्रीय, राष्ट्रीय, सामुदायिक स्तरों पर अधिक राजनीतिक और वित्तीय प्रतिस्पर्धाओं की वकालत करना, बहुक्षेत्रीय, बहुविषयक और बहुहितधारक सहयोग को बढ़ावा देना, वैज्ञानिक रूप से सिद्ध टी सी I am प्रथाओं तथा उत्पादन उत्पादों के उत्पादन, विनियमन और औपचारिक उपयोग में तेजी लाना और स्वदेशी लोगों के साथ पूर्ण भागीदारी और परामर्श सुनिश्चित करना। तो ये आपके लिए प्रीलिम्स में इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकता है। ये ऊपर की तीन लाइनें, या तो आपसे थीम पूछ लेगा या फिर आपसे जो है कि डब्ल्यू एच ओ और किस मंत्रालय के सहयोग से गांधीनगर में पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, तो ये पूछा जा सकता है। या आयुष मंत्रालय के साथ आपसे ऑप्शन पूछ देगा कि डब्ल्यू एच ओ ने शुरू किया था या फिर यू एन ओ ने शुरू किया या फिर I am F ने शुरू किया या फिर वर्ल्ड बैंक ने शुरू किया। तो ऐसे स्टेटमेंट आपसे यू पी एस सी या स्टेट पी सी एस पूछ सकता है। तो उम्मीद करता हूँ दो टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग रहे होंगे। और अब हमारा एक अगला टॉपिक है, इंपॉर्टेंट है, फार्मेसी संशोधन अधिनियम दो हज़ार तेईस। इसके बाद हम लोग शॉर्ट टॉपिक यानी संक्षिप्त सुर्खियों को भी कवर करेंगे। अब यहाँ पर जो हमारा अगला टॉपिक है दोस्तों, वो हमारा टॉपिक क्या देखने को मिला आपको, फार्मेसी संशोधन अधिनियम दो हज़ार तेईस। तो ये जो लागू किया गया है इसका उद्देश्य है फार्मेसी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस को केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के लिए भी लागू करना। अब यहाँ पर समझने वाली बात है कि उन्नीस सौ अड़तालीस का जो अधिनियम था वो जम्मू और कश्मीर पे शायद लागू नहीं होता होगा, लेकिन अब दो हज़ार तेईस के संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ अड़तालीस के फार्मेसी एक्ट को जम्मू कश्मीर पर भी लागू किया जा रहा है। तो समझेंगे इन दोनों के बीच में रिलेशन। तो आइए समझते हैं। पहले तो हम समझेंगे फार्मेसी संशोधन अधिनियम दो हज़ार तेईस है उससे संबंधित क्या क्या बातें हैं, क्योंकि यहाँ से आपके प्रीलिम्स में ही प्रश्न पूछेंगे। क्योंकि एक्ट के जो बेसिक प्रावधान होते हैं ना, विधेयक के प्रावधान जो होते हैं, वही प्रावधान आपको step by step A B C D option लगा के दे दिए जाते हैं और कूट मिलाने को कहता है।
पहली चीज पंजीकरण की बात करेंगे। अब इससे जम्मू और कश्मीर फार्मेसी अधिनियम दो हज़ार ग्यारह के तहत पंजीकृत फार्मासिस्ट को फार्मेसी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस के तहत फार्मासिस्ट के रूप में पंजीकृत माना जाएगा। तो दोनों में अंतर समझना दोस्तों। जम्मू कश्मीर के लिए एक अलग से फार्मेसी अधिनियम चलता था, वो था दो हज़ार ग्यारह का। लेकिन जितने भी लोग दो हज़ार ग्यारह के तहत जम्मू कश्मीर में पंजीकृत थे फार्मेसी के नाम से, अब उन्हें उन्नीस सौ अड़तालीस के अंतर्गत पंजीकृत मान लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि दो हज़ार तेईस के संशोधन के द्वारा यही परिवर्तन किया गया। इतनी छोटी सी बात समझ में आ गई आप लोगों को। तो ये पूछा जा सकता है कि जम्मू कश्मीर फार्मेसी अधिनियम कौन से वर्ष का था? दो हज़ार ग्यारह का। और फार्मेसी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस है क्या, क्यों इतना इस पर फोकस किया जा रहा है? तो समझते हैं। फार्मेसी के पेशे और फार्मा प्रैक्टिस को विनियमित करने के लिए यह प्रावधान प्रदान करता था कि फार्मा प्रैक्टिस अगर आप कर रहे हो या फार्मेसी से संबंधित अगर आपको, तो उसके लिए विनियमित रेगुलेट करने के लिए प्रावधान देता था और जिसके तहत पंजीकरण कराना अनिवार्य था। इस अधिनियम के तहत pharmacy council of India, state pharmacy council, joint state pharmacy council की स्थापना की गई। यानी कि सेंटर लेवल पर, स्टेट लेवल पर और सेंटर स्टेट दोनों के लेवल पर जो है कि, या दो राज्यों सॉरी दो राज्यों के स्टेट फार्मेसी काउंसिल भी होते थे। तो ये सभी उन्नीस सौ अड़तालीस के तहत ही चलते थे। फार्मासिस्ट का नाम रजिस्टर से हटाने का भी प्रावधान है, ठीक है। अगर तीस दिन के भीतर इसके खिलाफ अपील कर सकता है वो। हालांकि पंजीकृत फार्मासिस्ट झूठ अगर होने का झूठा दावा करने जैसे अपराधों के लिए दंड निर्धारित किया गया था। अगर कोई फार्मासिस्ट ऐसा है जो गलत दावा कर रहा है कि वो एक पंजीकृत फार्मासिस्ट है और उसके अगर दावे झूठे पाए जाते हैं तो उसको दंड भी दिया जाएगा और जिसकी जांच आयोग के द्वारा एक नियुक्ति भी की जाएगी कि जांच की जाएगी, ठीक है। ये वाली चीज होगी। तो उन्नीस सौ अड़तालीस का प्रावधान आप समझ गए, बहुत छोटा सा। दो हज़ार ग्यारह और उन्नीस सौ अड़तालीस और दो हज़ार तेईस, इन तीनों में रिलेशनशिप आपने समझी। अब भारत के फार्मेसी क्षेत्र को देखते हैं कि फार्मासिस्ट जो फार्मास्यूटिकल सेक्टर है वो कहाँ तक चल रहा है। तो वैश्विक फार्मास्यूटिकल क्षेत्र में भारत की एक मुख्य भूमिका है। अगर वैल्यू के आधार पर कहूँ तो भारत चौदहवें नंबर पे आता है पूरी दुनिया में। प्रमुख क्षेत्र इसमें क्या है? तो जेनरिक दवाइयाँ। अब जेनरिक दवाइयाँ मतलब होती है जो सस्ती मिलती हैं या जो सरकारी अस्पतालों में मिलती हैं, दो रुपये, तीन रुपये, एक रुपये वाली दवाइयाँ, जैसे जुकाम की दवाई, बुखार की दवाई, खांसी की दवाई, पेट दर्द की दवाई, सर दर्द की दवाई, ये सभी जेनरिक दवाइयाँ हैं। ओवर the counter दवाइयाँ, थोक की दवाइयाँ और टीके, अनुबंध अनुसंधान और विनिर्माण, बायोसिमिलर और बायोलॉजिस्टिक्स, तो ये सभी चीज़ें आपके फार्मास्यूटिकल सेक्टर में आती हैं। और भारत दुनिया में कम लागत वाले टीकों के सबसे बड़े आपूर्तिकर्ता में से एक है। फिर चाहे वो रेबीज का टीका हो, फिर चाहे वो टिटनेस का टीका हो, फिर वो चाहे पोलियो की दवा हो, फिर चाहे वो कोविड के टीके हो, किसी भी प्रकार के टीके को भारत दुनिया में सबसे सस्ती लागत पर प्रदान करता है।
लेकिन इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें इसके डेटा सेक्टर को, तो फार्मास्यूटिकल उद्योग मात्रा के आधार पे, ध्यान देने वाली बात है कि मात्रा के आधार पे तो तीसरे स्थान पे है, जबकि मैंने आपको बताया कि मूल्य के आधार पे भारत चौदहवें नंबर पे है। और मतलब मूल्य का मतलब क्या है कि कितनी इसकी मार्केट वैल्यू है और मार्केट में प्रोडक्शन कितना है, तो प्रोडक्शन के स्तर पे तीसरे नंबर पे है, क्योंकि भारत में जनसंख्या अधिक है और हर जनसंख्या के लिए अगर दवाइयों का प्रोडक्शन किया जाएगा तो नो डाउट दूसरे तीसरे नंबर पे ही आएगा। भारत वैश्विक वैक्सीन का साठ प्रतिशत उत्पादन करता है। किसी भी प्रकार की वैक्सीन आप देख लीजिए, उसमें जितना भी, चाहे वो डेंगू की वैक्सीन, मलेरिया की वैक्सीन, टाइफाइड की वैक्सीन या आपका रेबीज की वैक्सीन, प्लेग की वैक्सीन, कॉलरा की वैक्सीन, कोविड की वैक्सीन, किसी भी प्रकार की वैक्सीन जितनी भी दुनिया में प्रोडक्शन होती है उसका साठ प्रतिशत तो भारत प्रोडक्शन करता है। और मात्रा के आधार पर जेनरिक दवाओं की वैश्विक आपूर्ति में भारत की बीस प्रतिशत हिस्सेदारी है, क्योंकि ये छोटी छोटी जो दवाइयां हैं मुख्यतः भारत अफ्रीकी महाद्वीप में, एशियाई महाद्वीप में, मध्य एशियाई देशों में डिस्ट्रीब्यूट करता है, निर्यात करता है, क्योंकि वो छोटे छोटे देश काफ़ी गरीब देश हैं और वहाँ पे सस्ती दवाओं से ही काम चलाया जा सकता है। फार्मास्यूटिकल से जुड़े कुछ मुद्दे हैं, उनको देख लेते हैं कि भारत अपनी फार्मा आवश्यकताओं के लिए चीन पर अधिक निर्भर है, थोक दवाओं या ए पी आई का आयात करता है, यानी चीन पर क्या वो अधिक निर्भर है। और घरेलू रूप से उत्पादित जो ए पी आईज हैं उनकी लागत उच्च है, इसलिए हम चीन से आयात करते हैं। ए पी आई की कीमत में भारी वृद्धि होती है, इसके कई कारण होते हैं। एक तो मुद्रास्फीति बढ़ती है, दूसरा कच्चे तेल के कारण प्रमुख जो प्रारंभिक सामग्रियों और सॉल्वेंट की कीमतों में वृद्धि होने लगती है और माल ढुलाई की लागत के कारण भी ए पी आईज की कीमत बढ़ जाती है भारत में, इसीलिए हम चाइना से आयात करते हैं। लेकिन वो दिन दूर नहीं होगा जब अगर मान लीजिए चाइना ने उस ए पी आई की प्राइस बढ़ा दी तो हमें भारत में भी महंगी मिल रही है और भारत के बाहर चाइना से भी महंगा आयात करना पड़ रहा है। वहीं अगर हम देखें तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का भी एक अभाव है, क्योंकि फार्मा कंपनी अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में अधिक राशि का निवेश करने में संकोच करती है, क्योंकि उन्हें पता है कि इसमें बहुत कम, बहुत अधिक खर्च करने पर भी रिटर्न बहुत कम प्राप्त होता है। नकली उत्पाद या नकली दवाएं, एसोचैम के अनुसार कहा गया है कि भारत में कुल दवाइयों में जो घरेलू दवाई बाजार है उसमें नकली दवाओं का हिस्सा लगभग पच्चीस प्रतिशत है, जिसमें बहुत अधिक प्रॉफिट है और उसका जो असर है वो बहुत कम है। बौद्धिक संपदा की बात करेंगे तो यहाँ पर भी एक जटिल और महंगी प्रक्रिया हो सकती है इसके क्रियान्वयन के लिए, इसीलिए पेटेंट उल्लंघन का खतरा भी एक निरंतर चिंता का विषय होता है। इसीलिए कोई भी कंपनी दवाई का पेटेंट लेने से पीछे रहती है। क्यों? क्योंकि जब वो रिसर्च ही नहीं कर रही है, रिसर्च और डेवलपमेंट में पैसा खर्च नहीं कर रही है, तो नई नई दवाइयों की विधियां कहाँ से लाएगी, और जब विधि नहीं ला रही है तो पेटेंट नहीं ले सकती है। तो ये भी एक प्रॉब्लम है भारत में। लेकिन हम फिर भी आगे की राह निकालते हैं कि निर्यात बाजार का विस्तार करना बहुत जरूरी है। संयुक्त राज्य अमेरिका के अलावा चीन और जापान जैसे नए भौगोलिक क्षेत्रों में विकास और विस्तार करने की आवश्यकता है। एक अनुसंधान परिवेश तैयार किया जाए जो कि तीन आयामों पर आधारित होना चाहिए।
लक्षित विनियामक और कर हस्तक्षेप होना चाहिए। नैदानिक परीक्षणों को सुव्यवस्थित किया जाए। स्वास्थ्य तकनीक से जुड़े स्टार्टअप का समर्थन करना चाहिए। जिस तरीके से बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में एग्री स्टार्टअप्स की बात की गई, जो कि आपके एग्रीकल्चर से संबंधित है, एग्री स्टार्टअप, उसी तरीके से हमें हेल्थ से रिलेटेड भी स्टार्टअप्स की बात करनी चाहिए, इसके कल्चर को बढ़ाना चाहिए। जो भी जैसे सैनिटाइजर हो गया, फेशियल मास्क हो गया, फेशियल करा सॉरी फेस मास्क हो गया, सैनिटाइजर हो गया, या फिर आपके जो है कि ग्लव्स हो गए, सिरिंज हो गई, हाइड और बॉटल हो गई, पानी की जो बॉटल चढ़ती है ग्लूकोज वाली, इन सभी का भी जो है कि स्टार्टअप होना चाहिए। ये सभी चीज़ें भी हमारे स्टार्टअप के स्तर पे तैयार की जानी चाहिए ताकि वो हमें सस्ती प्राप्त हो सके। और एक मुख्य शैक्षणिक संस्थान का गठन किया जाए, वैश्विक प्रतिभा को आकर्षित करने में सक्षम और अच्छी तरह से वित्त पोषित अनुसंधान संस्थान नवाचार चक्र को शुरू कर सकता है। फार्मास्यूटिकल के लिए एक स्वतंत्र मंत्रालय का भी गठन किया जाना चाहिए। इस तरह के मंत्रालय को आयुष मंत्रालय या नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की तर्ज पे तैयार किया जाना चाहिए, क्योंकि फार्मास्यूटिकल का एक अलग मंत्रालय होना चाहिए जो केवल और केवल दवाई के प्रोडक्शन, दवाई को रेगुलेट करने और दवाई की जो भी प्रक्रिया है, पेटेंट वगैरह, इन सभी पर ही केवल काम करे वो और किसी चीज पर काम न करे। तो इसके लिए सरकार ने कुछ कदम उठाए। जैसे पहला कदम था scheme for strengthening pharmaceutical industries, इसमें जो है कि तीन उपयोजनाएं थी। फिर फार्मा क्षेत्र के लिए उत्पादन से संबंधित पी एल आई योजना यानी कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव थी। साथ ही साथ गैर योजनाबद्ध हस्तक्षेप जैसे चिकित्सा उपकरण क्षेत्र में सौ प्रत्यक्ष सौ प्रतिशत क्या एफ डी आई को कर दिया गया कि जितना भी आप मेडिकली टूल्स बनाते हो, चाहे वो आपका कैंची हो, सीजर हो, या फिर आपकी सिरिंज हो, या आपके ग्लव्स हो, या आपके मास्क हो, या फिर जो ऑपरेशन के समय जो है कि ब्लू कलर का कोट पहनते हैं डॉक्टर्स, तो इस तरीके के जितने भी आप उपकरण बना सकते हो, दवाई छोड़ के उपकरण बना सकते हो, उसमें हंड्रेड परसेंट एफ डी आई ले लो। फार्मा क्षेत्र में ग्रीन फील्ड परियोजनाओं में स्वचालित मार्ग के तहत हंड्रेड प्रतिशत एफ डी आई, जबकि ब्राउन फील्ड में सेवेंटी फाइव सेवेंटी फोर प्रतिशत तक एफ डी आई की छूट दी गई। तो ये सभी चीजें होती हैं। अच्छा, ग्रीन फील्ड का मतलब क्या होता है दोस्तों कि जहां पे एक नई तरीके से यूनिट को तैयार किया जाता है, यानी कि नए तरीके से कंपनी बनाई जाती है, नया मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जाता है, प्रोडक्शन किया जाता है, वहां नया रोजगार क्रिएट किया जाता है, तो वहां आप हंड्रेड प्रतिशत ऐसा कर सकते हो। वहीं दूसरी बात ये रहेगी कि ब्राउन फील्ड परियोजनाओं में चौहत्तर प्रतिशत तक एफ डी आई की अनुमति है। ब्राउन फील्ड का मतलब होता है कि ऑलरेडी पहले से फार्मास्यूटिकल सेक्टर में या किसी भी सेक्टर में कोई कंपनी पहले से तैयार है, उसमें कुछ कर्मचारी काम भी कर रहे हैं, बस किसी बाहरी कंपनी ने उसमें इन्वेस्टमेंट किया एफ डी आई के तौर पे ताकि उसका प्रोडक्शन रेट और बढ़ जाए, दो चार लोगों की जरूरत पड़ी तो उसने रोजगार दो चार लोगों को दे दिया। हालांकि ग्रीन फील्ड परियोजनाएं हमेशा बेहतर मानी जाती हैं प्रोडक्शन और ग्रोथ के नजरिए से, लेकिन बहुत सारी कंपनियां एफ डी आई के तौर पे ब्राउन फील्ड में आना चाहती हैं, ग्रीन फील्ड में नहीं।
तो ये तो थे आपके लॉन्ग टॉपिक, और अब हम शुरू करेंगे संक्षिप्त टॉपिक जो कि न्यूज़ इन शॉर्ट थे। और इसी के साथ आज हमारा आर ओ आर सॉरी जो आपका यूपीपीसीएस मतलब कि यूपीएससी में जो आपकी करंट अफेयर्स इकोनॉमिक्स के टॉपिक थे वो कवर हो जाएंगे आज पूरे के पूरे, और फिर हम लोग कल नेक्स्ट टॉपिक से शुरू करेंगे। तो हमारा पहला टॉपिक है यहाँ पे शॉर्ट में, यानी कि इन शॉर्ट न्यूज़ में जो पहला टॉपिक है कि ऋण तक आसान पहुंच के लिए पब्लिक टेक प्लेटफॉर्म की शुरुआत की गई है। आरबीआई ने अभी इसके लिए एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है कि ऋण तक आसान पहुंच बनाने के लिए एक ऑनलाइन पब्लिक टेक प्लेटफॉर्म शुरू किया गया कि ऑनलाइन माध्यम से आपको जो है कि ऋण तक आसानी से पहुंचाया जा सके, अर्थात ऋण आपको आसानी से मिल सके। हालांकि अभी ये पायलट प्रोजेक्ट है। पायलट प्रोजेक्ट का मतलब होता है कुछ चुनिंदा शहरों या कुछ चुनिंदा राज्यों में ही इसको शुरू किया जाता है। जब वहां से इसके लक्ष्य अच्छे देखने को मिलते हैं, इसका स्कोप अच्छा देखने को मिलता है, तब पूरे भारत में इसको लागू कर दिया जाता है। यहां पर हम देखेंगे इस प्लेटफॉर्म के बारे में कि open architecture, open application programming interface और मानकों से युक्त एंड टू एंड प्लेटफॉर्म होगा ये, जिसे वित्तीय क्षेत्र के सभी भागीदार प्लग एंड प्ले मॉडल में निर्बाध रूप से आपस में जुड़ सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है कि आधार ई के वाई सी, राज्य सरकारों से भूमि रिकॉर्ड, उपग्रह डेटा, पैन सत्यापन आदि जैसी सेवाओं तक पहुंच को सक्षम बना सकेगा आसानी से। और रिजर्व बैंक इनोवेशन हब द्वारा इसको विकसित किया जाएगा, जो कि आरबीआई की एक पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है, रिजर्व बैंक इनोवेशन हब, इसके द्वारा इसे विकसित किया जा रहा है। और इसमें कुछ प्रकार देखे गए हैं, मतलब कि ऋण किसे किसे दिया जाएगा, किस प्रकार का। तो प्रति उधारकर्ता को एक पॉइंट छह लाख रुपए का किसान क्रेडिट कार्ड ऋण दिया जाएगा। डेयरी ऋण दिया जाएगा अगर कोई डेयरी उद्योग से संबंधित है, एम एस एम ई से संबंधित है तो उसे संपार्श्विक के बिना यानी एम एस एम ई ऋण मिलेगा। और भाग लेने वाले बैंकों के माध्यम से व्यक्तिगत ऋण और गृह ऋण यानी कि पर्सनल लोन और हाउसिंग लोन दोनों ही प्रदान किए जाएंगे। हालांकि अभी यह जो पायलट प्रोजेक्ट है ये आपके केवल मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र के चुनिंदा जिलों में ही लागू किया गया है। तो इसका लाभ क्या होगा कि बिना किसी कागजी कार्रवाई के आपको क्या होगा, स्वयं सेवा मोड में घर पर ही ऋण वितरण करने को सक्षम बनाएगा, यानी कि अब स्वयं आपको घर बैठे ऋण मिल जाएगा, बस ऑनलाइन सारी प्रक्रिया करनी है। आवश्यक डिजिटल जानकारी के निर्बाध प्रवाह की सुविधा दी जाएगी, बाधा रहित ऋण वितरण को सक्षम बनाया जाएगा, बैंकों की स्थिति में सुधार किया जाएगा और ग्राहक को ऋण वितरण में परिचालन लागत कम हो जाती है, जिससे जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है बैंकों की वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से ब्याज दर कम हो जाएगी और लोगों को सस्ता लोन मिल सकेगा। तो एक अच्छा पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया आरबीआई के द्वारा। फिर आगे देखते हैं कि रेलवे पर कैग की एक रिपोर्ट आई है। रेलवे पर कैग की रिपोर्ट आई है। तो कैग क्या होता है? भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कंप्ट्रोलर ऑडिटर जनरल। इसने भारतीय रेलवे की वित्तीय स्थिति पर अपनी ऑडिट रिपोर्ट जारी की है। ये कहता है कि बीस इक्कीस की तुलना में इक्कीस बाईस में लगभग छत्तीस पॉइंट दो प्रतिशत जो है कि वृद्धि हुई है यातायात से सकल प्राप्ति में, जितना भी पैसा मिला। और सबसे अधिक योगदान माल ढुलाई का था, चाहे फिर वो आप किसी भी प्रकार का माल ढुलाई कर रहे हो तो उससे हमें सबसे अधिक पैसा प्राप्त होता है।
और जिसमें कि पूंजीगत व्यय अगर किया जाए, बजट में अगर हम पूंजीगत व्यय की बात करेंगे तो बाईस पॉइंट इकसठ प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिली है। तो प्रॉफिट में हमें छत्तीस पॉइंट दो प्रतिशत देखने को मिला, लेकिन वहीं हमने पूंजीगत व्यय में वृद्धि देखी सरकार की कि बाईस पॉइंट इकसठ प्रतिशत वृद्धि की गई है। हालांकि आपको बताते चलूं कि इस बार ढाई लाख करोड़ का सबसे अधिक बजट आवंटन रेलवे को किया गया है। आपने पढ़ा भी होगा दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट में। परिचालन से बाहर हो चुकी परिसंपत्तियों का समय पर बदलाव किया जाना, नवीनीकरण किया जाना जैसा कार्य किया गया है पूंजीगत व्यय में। पूंजीगत व्यय दोस्तों मुख्य रूप से वो घाटा नहीं कहलाता है, उसका प्रभाव दीर्घकालिक रूप से देखने को मिलता है। जैसे कुछ रेलवे की पटरियों को चेंज कर देना, कुछ रेलवे के डिब्बों को चेंज कर देना, उनके नए नए कोच को अपडेट कर देना, ए सी, स्लीपर और जनरल बोगी के जो डिब्बे होते हैं उनको अपडेट करना, इंजनों को जो है कि सी एन जी से अपडेट कर लेना, बहुत सारी चीज़ों में परिवर्तन किया जाता है या जो बेकार हो चुकी होती है उनका प्रयोग किया जाता है रिनोवेट करके, तो उसी में हम पूंजीगत व्यय खर्च करते हैं। परिचालन अनुपात की बात करेंगे, ऑपरेटिंग कॉस्ट जो होती है ये छियानवे पॉइंट चार प्रतिशत से बढ़कर एक सौ सात पॉइंट तीन नौ हो गई है। इसका मतलब है कि हम यहाँ पर घाटे की ओर जा रहे हैं, क्योंकि अगर आपका उच्चतर परिचालन अनुपात है तो ये कम लाभ को प्राप्त होता है, यानी इस रेशियो को हमें सत्तानवे से घटाना था, हालांकि ये और बढ़ गया। ठीक है, इसका मतलब ये अधिशेष उत्पन्न करने की कम क्षमता बता रहा है कि हम सरप्लस वैल्यू को कम क्रिएट कर पा रहे हैं। एक तरफ तो रिपोर्ट करी कि हम प्रॉफिट में चल रहे हैं, दूसरी तरफ ये बताती है परिचालन अनुपात के तहत कि ये हमारा लगातार बढ़ता जा रहा है, अर्थात कि रेलवे इससे घाटे में भी जा रही है, यानी लाभ हमें कम हो रहा है। तो कुल परिचालन व्यय का लगभग पचासी पॉइंट चार सात प्रतिशत हिस्सा स्टाफ की लागत में, पेंशन भुगतान, रोलिंग स्टॉक के लीज किराए में, इन सभी चीजों में खर्च किया जा रहा है। वहीं यात्रा यात्री किराए पर क्रॉस सब्सिडी दी जाती है, जो कि माल ढुलाई से प्राप्त लाभ का उपयोग किया जाता है। अब ये क्रॉस सब्सिडी क्या है दोस्तों, इसको समझिए। जैसे यहां पर देखिए, ये वाली जो लाइन है वो यात्री किराया है और ये वाली लाइन है माल ढुलाई किराया। माल ढुलाई से जो भी प्रॉफिट प्राप्त होता है उसको सब्सिडी के तौर पे हम यात्री किराए में दे देते हैं। अब जैसे यात्री किराए में क्या है कि आप देखोगे जो साठ साल से ऊपर के बुजुर्ग हैं उनके किराए में जो है कि छूट कर दी जाती है, महिलाओं को एक स्पेशल ओकेजन पे, त्योहारों पर जो है कि छूट कर दी जाती है, ठीक है, कि उनका टिकट फ्री हो जाता है। छोटे बच्चों को जो पाँच साल से नीचे के बच्चे होते हैं उनको जो है कि कोई टिकट नहीं देना पड़ता। तो ये सब जो सब्सिडी मिल रही है ये कहाँ से मिल रही है? Cross subsidy. कहने का मतलब है कि जो माल ढुलाई से जो प्राप्त हो रहा था पैसा उसका प्रयोग इसी सेक्टर में करना चाहिए था, लेकिन हम उसका प्रयोग कर रहे हैं सब्सिडी के तौर पे यात्रियों को किराया सस्ता देकर, तो इसी को हम क्रॉस सब्सिडी कहते हैं। समझ आ गया होगा।
आगे देखते हैं, मूल्यवान आरक्षित निधि कम प्रावधान किए जाने पर परिणामस्वरूप थ्रो फॉरवर्ड कार्यों में विलंब हो रहा है। थ्रो फॉरवर्ड किसे कहा जाता है? अधिक पुरानी परिसंपत्तियों के नवीनीकरण और बदलाव को थ्रो फॉरवर्ड कहा जाता है। यहाँ पर कैग ने कुछ रिपोर्ट्स भी दी हैं और कुछ सिफारिश की है कि यात्री परिचालन की लागत का गंभीर विश्लेषण करते हुए नुकसान को कम करने हेतु जरूरी कदम उठाना चाहिए। माल ढुलाई बास्केट में विविधता लाने हेतु कुछ कदम उठाओ ताकि अलग अलग प्रकार के माल ढुलाई किए जा सकें। आंतरिक राजस्व बढ़ाने के लिए कुछ आवश्यक कदम उठाने चाहिए और सभी अस्वीकृत व्यय प्राथमिकता के आधार पर नियमित किए जाने चाहिए कि जो व्यय ऐसे हैं जिनको हम अस्वीकृत कर सकते हैं उसे रेगुलेट करो और व्यय के गलत वर्गीकरण के मामलों को कम करने के लिए आंतरिक नियंत्रण तंत्र को मजबूत करना पड़ेगा, जिससे हमारा पूंजीगत व्यय भी बच सके। अगला टॉपिक है हमारा महारत्न और नवरत्न कंपनियों से संबंधित है। आप देखेंगे कि केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के दो उद्यमों, किसे दो उद्यम, जिसमें एक आता है ओ एन जी सी विदेश लिमिटेड और एक है ऑयल इंडिया लिमिटेड। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि ऑयल इंडिया लिमिटेड को तो महारत्न का दर्जा दे दिया गया और ओ एन जी सी विदेश लिमिटेड को नवरत्न का दर्जा मिल चुका है। जबकि मैं आपको बताते चलूं कि ओ एन जी सी को ऑलरेडी महारत्न का दर्जा मिल चुका है, लेकिन यहाँ पे विदेश लिमिटेड है, विदेशी मतलब हमारा जो ब्लॉक है ये ओ एन जी सी का एक ब्रांच है जो विदेश में स्टैब्लिश है, इसको नवरत्न का दर्जा मिल चुका है। तो भारत में इस तरीके से चार श्रेणियां होती हैं, उसे हम देखते हैं। एक होती है महारत्न श्रेणी, एक होती है नवरत्न श्रेणी और एक होती है मिनी रत्न। मिनी रत्न में वन और टू, इनके लिए अलग अलग प्रावधान है। महारत्न अगर किसी कंपनी को बनना है तो उसके लिए पहले नवरत्न का दर्जा प्राप्त होना चाहिए, स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होना चाहिए, उसका वार्षिक टर्नओवर औसतन पच्चीस हजार करोड़ होना चाहिए, नेटवर्थ की बात करें पंद्रह हजार करोड़ और निवल लाभ की बात करें तो पांच हजार करोड़ रुपए होना चाहिए और विश्व के अन्य देशों में भी महत्वपूर्ण उपस्थिति होनी चाहिए। नवरत्न अगर बनना है तो पिछले पांच से तीन वर्षों में उसकी रैंकिंग उत्कृष्ट या बहुत अच्छी होनी चाहिए और छह प्रदर्शन संकेतकों में कुल स्कोर इसका साठ या उससे अधिक होना चाहिए। मिनी रत्न श्रेणी अगर वन में आना है आपको तो तीन वर्षों में लगातार लाभ कमाना चाहिए और कर पूर्व लाभ जो है कि तीन वर्षों में कम से कम तीस करोड़ रुपए या उससे अधिक का होना चाहिए और पॉजिटिव नेटवर्थ होनी चाहिए। यही सेकंड श्रेणी के लिए भी है कि पिछले तीन साल से लगातार मुनाफा कमा रहे हो, पॉजिटिव नेटवर्थ होनी चाहिए और बजटीय सहायता या सरकारी गारंटी पर आप निर्भर नहीं हो, मतलब किसी भी प्रकार के आप लोन पर या सरकारी सहायता पर निर्भर नहीं हो। फिर आगे हम देखते हैं onshoring the Indian innovation to GIFT I F S C A पर एक रिपोर्ट आई है। ये क्या रिपोर्ट है? तो देखिए इस पर जो गिफ्ट I F S C A पर विशेषज्ञों की समिति ने एक रिपोर्ट सौंपी है। इनका उद्देश्य था सी ओ ई यानी कि जो विशेषज्ञ थे, इन्होंने जो रिपोर्ट दी, इन्होंने कहा कि फ्लिपिंग के कारणों को समझना, भविष्य में स्टार्टअप्स के अन्य देशों में जाने से रोकने के लिए सुझाव इन्होंने दिया। अब आप कहोगे सर फ्लिपिंग क्या है? देखिए ये फ्लिपिंग एक ऐसा इंपॉर्टेंट शब्द है जो यूपीएससी प्रीलिम्स दो हज़ार चौबीस में पूछा जा सकता है। सीधे कह देगा हाल ही के वर्षों में या हाल ही के कुछ दिनों में फ्लिपिंग शब्द जो है कि बहुत लगातार चर्चा में था। ये किससे संबंधित है? तो देखिए जब कोई भारतीय कंपनी एक संपूर्ण स्वामित्व को एक विदेशी कंपनी को हस्तांतरित करने की प्रक्रिया करती है, जैसे कई भारतीय स्टार्टअप्स के स्वामित्व को सिंगापुर की कंपनियों को हस्तांतरित कर दिया गया है, तो इसे ही हम फ्लिपिंग कहते हैं। यानी अगर आप भारत में स्टार्टअप चला रहे हो तो आपके पास ऑनरशिप होनी चाहिए थी उसकी, आपके पास स्वामित्व होना चाहिए था, लेकिन हुआ क्या है, आपने किसी विदेशी कंपनी को स्वामित्व दे दिया है, ऑनरशिप किसी विदेशी कंपनी को दे दी है, जो कि नहीं होना चाहिए, और यही प्रक्रिया फ्लिपिंग कहलाती है। तो ये आपसे यूपीएससी पूछ सकता है। तो समिति ने विदेश चले गए स्टार्टअप्स को वापस गिफ्ट सिटी गुजरात में स्थित I F S C में I F S C में वापस लौटाने के लिए प्रोत्साहित करने की भी सिफारिश की है कि जितने भी ऑनरशिप वाले कंपनीज या स्टार्टअप विदेश चले गए उन्हें वापस लाइए भारत में। और इसका गठन अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा प्राधिकरण ने किया था, जो विशेषज्ञों की समिति थी। अमेरिका और चीन के बाद भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम वाला देश बन गया है। एक संस्था को स्टार्टअप कब माना जाएगा, ये भी चीजें मैंने डिस्कस कर ली है, लेकिन दोबारा रिवीजन करता हूँ कि पंजीकरण की तारीख से दस वर्ष तक के अंदर ही उसे स्टार्टअप माना जाएगा। और वो कंपनी अधिनियम दो हज़ार तेरह के तहत सीमित देयता भागीदारी या L L P limited liability partnership के तहत जो है कि रजिस्टर्ड होनी चाहिए। वार्षिक टर्नओवर उसका सौ करोड़ रुपए से अधिक नहीं होना चाहिए। और स्टार्टअप के विकास में संचालक कौन कौन होंगे, तो उपभोग संचालित विकास होना चाहिए और भारत में उच्च कौशल वाली तकनीकी प्रतिभा भी मौजूद है। फ्लिपिंग के क्या कारण है, क्यों जो है कि भारतीय स्वामित्व वाली जो कंपनियां हैं वो विदेश चली जा रही हैं, ऑनरशिप जो है कि वो विदेश दे दे रही हैं, तो अन्य देशों में बेहतर विनियामकी परिवेश मौजूद है, इसलिए जो है कि ऑनरशिप फॉरेन में जा रही है। स्टार्टअप की बेहतर वैल्यूएशन की संभावना है, क्योंकि भारत में इतना अच्छा स्टार्टअप को ग्रोथ नहीं मिल रही है। विदेशी पूंजी बाजार तक पहुंच प्राप्त आसानी से हो जा रही है, इसीलिए फ्लिपिंग करना पड़ रहा है कंपनियों को। और इस पर भारत का प्रभाव क्या हो रहा है कि उद्यमी प्रतिभा का पलायन हो जा रहा है, वो भारत की जगह दूसरे देशों में जा रहे हैं। भारत की जगह विदेशी अर्थव्यवस्थाओं में मूल्य सृजन हो रहा है, यानी कि भारत की जगह विदेशी कम देशों को जो है कि फायदा हो रहा है और कर राजस्व में भी यानी टैक्स कलेक्शन में भी जो है कि हानि देखने को मिल रही है। तो ये सारी चीजें हैं और फ्लिपिंग आप समझ गए होंगे कि फ्लिपिंग कौन सी चीज है और क्या है। अब यहाँ पर हम गोल्डीलॉक्स परिदृश्य की बात करेंगे। देखिए ये जो ग्रीन कलर से मैंने काट दिए हैं, ये टॉपिक मेरी नज़र में इंपॉर्टेंट नहीं थी एग्जाम ओरिएंटेड, तो मैं केवल वही टॉपिक करा रहा हूँ जो एग्जाम से संबंधित हो सकते हैं। अब फ्लिपिंग देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट शब्द था, आपने कई बार सुना भी होगा, तो अब आप समझ गए होंगे कि किसी भी दे, अपने देश की स्टार्टअप कंपनी की जो ऑनरशिप है वो विदेशों में स्थापित हो जाए तो उसे हम फ्लिपिंग कहते हैं। तो ऐसे शब्द यूपीएससी पूछती है, तो इसलिए मैंने आपको वही इंपॉर्टेंट टॉपिक कराया जो जरूरी है, सारे टॉपिक करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपका मन करे पढ़ने का तो आप पीडीएफ से पढ़ सकते हैं।
आगे देखते हैं गोल्डीलॉक्स परिदृश्य। किसी अर्थव्यवस्था में गोल्डीलॉक्स परिदृश्य एक ऐसी आदर्श स्थिति का सूचक है जिसमें समृद्धि दर जो है स्थिर गति से बढ़ती है, यानी ग्रोथ तो हो रही है लेकिन वो एक स्टडी यानी स्टडी ग्रोथ हो रही है, रुकी हुई। जैसे प्रत्येक वर्ष मान लीजिए चार वर्ष प्रतिशत हुई, अगले वर्ष पांच प्रतिशत, अगले वर्ष छह प्रतिशत, अगले वर्ष सात प्रतिशत। हालांकि इसमें ग्रोथ रेट तो बढ़ रही है लेकिन आप देखोगे कि प्रत्येक वर्ष केवल एक एक प्रतिशत की ही ग्रोथ हो रही है, कभी दो प्रतिशत, कभी डेढ़ प्रतिशत, कभी तीन प्रतिशत, ऐसी कोई ग्रोथ नहीं हो रही है। स्थिर रूप से हो रही है कि हर साल केवल एक प्रतिशत की ग्रोथ हो रही है। तो ये चीज होती है गोल्डीलॉक्स परिदृश्य। और एक आदर्श कंडीशन होती है। आर्थिक समृद्धि न तो बहुत तीव्र होती है, यानी बहुत हाई लेवल की ग्रोथ नहीं होती है और जिससे मुद्रास्फीति में वृद्धि हो सके, और ना ही इतनी कम होती है कि वो स्लो डाउन की स्थिति में आ जाए। यानी ग्रोथ तो हो रही है लेकिन एक रेगुलर पैरामीटर पे हो रही है, जिसको हम रीजनिंग का सवाल भी कह सकते हैं कि एक निश्चित अंतराल पे हो रही है। इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या है कि बेरोजगारी की निम्न दर, यानी अगर ग्रोथ रेट हर साल एक निश्चित मानक से हो रही है तो कहीं ना कहीं बेरोजगारी कम होगी क्योंकि लोगों को रोजगार ज्यादा मिल रहा होगा, और जी डी पी की भी ग्रोथ रेट जो है कि स्थिर रूप से ही बढ़ती रहेगी। अपेक्षाकृत कम खुदरा मुद्रास्फीति और निम्न ब्याज दरें, यानी मुद्रास्फीति तो होगी, महंगाई तो होगी, लेकिन वृद्धि करने वाली नहीं, नॉर्मल रहेगी यानी कि कम रहेगी। और गोल्डीलॉक्स चरण आमतौर पे अस्थायी प्रकृति का होता है। प्रतिकूल आघातों के बाद रिकवरी और समृद्धि के दौरान इसको देखा जा सकता है, लेकिन जैसे ही ये चीजें उभर जाती हैं, देश अपनी जी डी पी में स्पीड पकड़ लेता है, तो फिर गोल्डीलॉक्स जो परिदृश्य है, सिनेरियो है, ये समाप्त हो जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि गोल्डीलॉक्स परिदृश्य क्या है, और आपने देखा होगा कि वर्ल्ड ज्योग्राफी में भी एक गोल्डीलॉक्स जोन है, होता है ना। गोल्डीलॉक्स जोन का मतलब होता है कि एक ऐसा ग्रह जहां पर रहने योग्य जीवन के लिए सभी आदर्श दशाएं मौजूद हों, उसे हम गोल्डीलॉक्स जोन कहते हैं। लेकिन यहां पर गोल्डीलॉक्स परिदृश्य इकोनॉमिक्स के सेंस में है, तो दोनों में डिफरेंस आपको क्लियर होना चाहिए। अगला टॉपिक है यहाँ पे I P O से रिलेटेड। इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग के लिए संशोधित समय सीमा बढ़ा दी गई है आर बी आई सेबी के द्वारा। सेबी ने कंपनियों की I P O listing की समय सीमा को छह दिन से घटाकर तीन दिन कर दिया है, जिसको अब टी प्लस सिक्स की जगह टी प्लस थ्री कर दिया गया है। और आपसे बस इतना ही पूछ लेगा यू पी एस सी कि टी प्लस थ्री निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो I P O की समय सीमा घटाने से संबंधित है। I P O का तात्पर्य है कि प्राथमिक बाजार में जनता को प्रतिभूतियों की बिक्री करना, यानी कि शेयर अपने सेल करना। जैसे जोमेटो ने शेयर बेचे थे और पेटीएम ने अपने शेयर बेचे थे पिछले साल, स्विगी ने अपने शेयर बेचे। तो ये सब कंपनियां जब पहली बार आम पब्लिक के लिए शेयर बेचती हैं तो उसी को हम I P O कहते हैं, initial public offering. It means कि क्या होता है, प्रारंभिक स्तर पे हम जनता को ऑफर कर रहे हैं कि आप हमारा I P O खरीद लीजिए। और यह कंपनियों के लिए धन जुटाने के सबसे बड़े स्रोत के रूप में कार्य करता है, क्योंकि भारत की जनता अगर एक करोड़ चालीस लाख है, मतलब सॉरी एक सौ चालीस करोड़, एक सौ चालीस करोड़ है, तो उसमें से अगर मान लीजिए दस करोड़ लोगों ने भी I P O खरीद लिया और एक I P O की कीमत अगर सौ रुपए है तो सौ करोड़ की मतलब दस करोड़ की गुणा सौ रुपए से कर दीजिए, तो देखिए कितना बड़ा अमाउंट कंपनी को प्राप्त हो गया। और I P O जारीकर्ता के लिए सेबी ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को भी बढ़ाएगा और साथ ही पूंजी तरलता पर तक अधिक जो है कि त्वरित पहुंच हो सकेगी। टी प्लस थ्री दिन का जो समय सीमा है वो एक दिसंबर दो हज़ार तेईस से अनिवार्य कर दी जाएगी कि इसके बाद से एक दिसंबर से अगर कोई भी कंपनी अपना I P O जारी करती है तो वो केवल और केवल तीन दिन तक जारी कर सकती है। एफ आर पी की बात कर लेते हैं, फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस। वित्त मंत्रालय ने सहकारी चीनी मिल्स को पिछले गन्ना मूल्य भुगतान का दावा करने में सक्षम बनाने वाले नियम को अधिसूचित किया है। जिस तरीके से आप देखोगे कि एम एस पी जो होता है वो खाद्यान्न फसलों पे मिलता है, जिसमें आपकी टोटल कितनी फसलें आती हैं, चौबीस प्रकार की फसलें आती हैं, जिसमें आपकी खरीफ की फसल भी होती है, रबी की फसल भी होती है और वाणिज्यिक फसल भी होती है। तो ये एम एस पी के बारे में बात हो गई। लेकिन जब गन्ने को जो है कि न्यूनतम मूल्य मिलता है तो उसे हम कहते हैं फेयर, यानी उचित और लाभकारी मूल्य। दो हज़ार पंद्रह सोलह से पहले केंद्र के उचित और लाभकारी मूल्य से अधिक की भुगतान करने की बात कही गई थी, इसका इसका व्यावसायिक व्यय के रूप में भुगतान किया जाना था। आयकर अधिनियम की धारा एक सौ पचपन में संशोधन किया गया और चीनी मिलों को लगभग दस हजार करोड़ रुपए की राहत मिलने की उम्मीद है। तो सहकारी समितियों को ही सोलह सत्रह आकलन वर्ष से किए गए जो भुगतान के लिए व्यावसायिक व्यय के रूप में इस तरह भुगतान करने की दावा करने की अनुमति थी। हालांकि एफ आर पी वह न्यूनतम मूल्य है जिसका मिल मालिकों द्वारा गन्ना किसानों को भुगतान करना अनिवार्य है। यानी अगर सरकार ने तय कर दिया कि एक क्विंटल, ध्यान दीजिएगा, एक क्विंटल गन्ने का मूल्य अगर तीन सौ अस्सी रुपये है तो आप तीन सौ अस्सी रुपये से नीचे आप मूल्य को नहीं दे सकते हो। आपको अगर देना है तो आप चार सौ दस रुपये दे दो, चार सौ रुपये दे दो, चार सौ चालीस रुपये दे दो, वो डिपेंड करता है आप पे। लेकिन तीन सौ अस्सी रुपये जो सरकार ने तय किया है उससे नीचे का आप मूल्य नहीं दे सकते हो। जैसे एम एस पी में होता है वैसे ये गन्ने के लिए होता है। तो आवश्यक वस्तु अधिनियम उन्नीस सौ पचपन के तहत जारी गन्ना नियंत्रण आदेश उन्नीस सौ छियासठ द्वारा यह शासित होता है। उत्पादन लागत के आधार पर कृषि आयोग और मूल्य आयोग, मतलब कृषि लागत मूल्य आयोग की सिफारिशों पर इसको किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है। सरकारी मिलें आमतौर पर किसानों को अंतिम गन्ना मूल्य का जो भुगतान करती है वो एफ आर पी से अधिक होता है। It means कि जैसे मैंने आपको बताया तीन सौ अस्सी रुपये एफ आर पी है तो इससे अधिक ही किया जाता है। चार सौ बारह रुपये कर दो, चार सौ अट्ठारह रुपये कर दो, चार सौ बीस रुपये कर दो, ये सब एफ आर पी से अधिक होते हैं, जैसे एम एस पी होता है। और राज्य के द्वारा परामर्शी मूल्य अगर दिया जाता है किसान संघों की मांग पे, जो सामान्यतः एफ आर पी से अधिक होता है।
फिर यहाँ पे अमृत स्टेशन योजना देखते हैं, अमृत भारत की स्टेशन योजना। इसकी अगर हम बात करेंगे तो प्रधानमंत्री जी ने अमृत भारत स्टेशन योजना ए बी एस एस के तहत पाँच सौ आठ रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास की आधारशिला रखी है। रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास के लिए लॉन्च किया गया है और इस योजना के तहत रेलवे स्टेशनों पर अत्याधुनिक सार्वजनिक परिवहन और विश्व स्तरीय सुविधाएं रखी जाएंगी। जैसे आप अभी भी दिल्ली रेलवे स्टेशन पे देख सकते हो, बनारस रेलवे स्टेशन पर देख सकते हो, पटना रेलवे स्टेशन पर देख सकते हो कि वहां पर ई रिक्शे चलाए जाते हैं प्लेटफॉर्म पे। वो किसके लिए होते हैं? जैसे कोई बुजुर्ग आदमी है या बुजुर्ग महिला है या कोई ऑपरेशन वाला पेशेंट है या कोई विकलांग व्यक्ति है, तो वो लोग जो है कि स्टेशन से बाहर जाने के लिए उसको सौ रुपये पचास रुपये जो भी वहाँ का रेट तय है वो पैसा देकर अपना स्टेशन से बाहर जा सकते हैं। यानी अगर वो चलने में सक्षम नहीं है, सीढ़ी नहीं चल पा रहे हैं, एस्केलेटर पे नहीं चल पा रहे हैं, नहीं चढ़ पा रहे हैं स्वचालित सीढ़ी, तो आप उनका प्रयोग कर सकते हो। तो ऐसे परिवहन भी मिलेंगे देखने को। और लंबी अवधि के लिए मास्टर प्लानिंग पर आधारित है जो कि रेलवे स्टेशनों की जरूरत के अनुसार होगा। स्टेशन के चारों ओर केंद्रित समग्र शहरी विकास के लिए एकीकृत दृष्टिकोण के आधार पर सिटी सेंटर के रूप में उसे डेवलप किया जाएगा। और स्टेशन भवनों का जो डिजाइन किया जाएगा ना, वो स्थानीय संस्कृति, विरासत और वास्तुकला से प्रेरित होगा। यानी अब जो स्टेशन बनाए जा रहे हैं या उनमें जो रिनोवेट किया जाएगा, उनका जो भवन बनाया जाएगा वो हमारी भारतीय संस्कृति के आधार पर होगा, जो लोकल स्थानीय संस्कृति होगी, विरासत और वास्तुकला से प्रेरित होगा। जैसे अब वाराणसी रेलवे स्टेशन को आप देखेंगे तो मैं आपको दिखाता हूँ अभी वाराणसी रेलवे स्टेशन। इस समय वाईफाई की इशू हो रही है इसलिए जो है कि अपलोड नहीं हो रहा था, खैर कोई बात नहीं। आप वाराणसी रेलवे स्टेशन को आप गूगल पर देखिएगा तो आप बाहर देखोगे तो आपको एक बड़ा सा जो है कि गोल चक्र देखने को मिलेगा वाराणसी रेलवे स्टेशन के बाहर। और ये क्या बताता है, ये क्या बताता है आपके जो अशोक के जो है कि उस पे है ना चक्र जो है कि, या अपने जो है कि तिरंगे पे चक्र है, तो ये चौबीस तीलियों वाला जो चक्र होता है तो ये बताता है कि कहीं ना कहीं भारतीय पद्धति और संस्कृति का विकास बताता है। लखनऊ का रेलवे स्टेशन आप देखिए, मुगलों के समय जो बनाया गया था, एकदम जो है कि ऐसा लगता है कि लाल पत्थर से तो बना ही है, बलुआ पत्थर से, हालांकि अब तो उस पर पेंट कर दिया गया, लेकिन उसके डिजाइन आप देखोगे तो मेहराब और गुंबदों से संबंधित है, जो मध्यकालीन भारत की संस्कृति को परिचालित करती है। इसी तरीके से आप देखेंगे कि ट्रेनों का आधुनिकीकरण भी किया जा रहा है अब, जैसे वंदे भारत की रेलगाड़ियां निकाली गई, विस्टाडोम कोच निकाले गए, अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त स्मार्ट कोच बनाए गए हैं। और इस सिग्नलिंग और सुरक्षा प्रणाली, यानी कि जो सिग्नल की समस्या है और सुरक्षा प्रणाली, इसको ध्यान में रखते हुए कवच, इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम जैसी नई विशेषताओं को शामिल किया गया है। और जलवायु परिवर्तन से निपटना, अर्थात सभी रेलवे पटरियों के विद्युतीकरण का कार्य पूरा करके दो हज़ार तीस तक पूरा करना है और रेलवे को शून्य कार्बन उत्सर्जक संस्था बनाना है।
जिसके लिए अन्य पहल चलाई जा रही है, जैसे ब्रॉड गेज पर सभी मानव रहित लेवल क्रॉसिंग समाप्त कर दी गई, स्टेशनों पर वाईफाई सेवाएं दे दी गई। देखिए आप रेलवे स्टेशन पर बैठिए, वाईफाई कनेक्ट करते होंगे तो लिख के आता होगा रेल वायर, क्या लिख के आता होगा? Rail wire. और तीस मिनट तक तो आपको फ्री मिलेगा या अच्छी स्पीड मिलेगी, फिर तीस मिनट के बाद आपको हाई स्पीड के लिए रिचार्ज करना पड़ेगा। तो तीस मिनट तक आप एंटरटेन करिए आराम से बैठ के। और एक स्टेशन एक उत्पाद, यानी कि one station one product O S O P, यानी स्थानीय क्षेत्रों की जो विविधता है, स्थानीय क्षेत्रों की जो मुख्य पहचान वाले कोई प्रोडक्ट है उनको आप बेचिए। जैसे गोरखपुर रेलवे स्टेशन पे क्या बिकता है? टेराकोटा यानी मिट्टी के खिलौने बिकते हैं। आप देखेंगे कि बनारस रेलवे स्टेशन पे क्या बिकता है, तो बनारसी साड़ियों का जो है कि जरी के काम को दिखाया जाता है। मिर्जापुर और इलाहाबाद रेलवे स्टेशन पे क्या बिकता है, तो कालीन बेची जाती है, जो कालीन भैया की दरी थी ना कालीन, उसको बेचा जाता है। तो ये रेलवे स्टेशन पे वन स्टेशन वन प्रोडक्ट योजना भी लॉन्च की गई है। ये सभी चीजें थी। और अब हम देखते हैं यहाँ पे रुकी हुई आवास परियोजनाएं। तो इसको आप देखेंगे कि रुकी हुई आवास परियोजनाएं, इस पर एक गठित समिति ने कहा कि आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय के समक्ष अपनी एक रिपोर्ट प्रस्तुत की है इन्होंने। केंद्रीय सलाहकार परिषद यानी कि सेंट्रल एडवाइजरी काउंसिल की सिफारिश पर ये जो है ना M O H U A यानी आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने किया था इसका जो है कि गठन, और सी ए सी का गठन रियल एस्टेट विनियमन और विकास अधिनियम दो हज़ार सोलह के तहत किया गया और इस परिषद का अध्यक्ष आवासन शहरी कार्य मंत्री है। तो इन्होंने जो रिपोर्ट दी है ये बताते हैं कि चार पॉइंट वन टू यानी कि चार पॉइंट वन टू लाख आवासीय इकाइयां निर्माणाधीन हैं, अभी बन रही हैं, जिनका मूल्य लगभग चार पॉइंट ज़ीरो आठ लाख करोड़ रुपए है। इनमें से चवालीस प्रतिशत इकाइयां एन सी आर दिल्ली से संबंधित है, यानी कि दिल्ली में सबसे अधिक जो है कि इकाइयां बनाई जा रही हैं। हालांकि वित्तीय व्यवहार्यता की कमी यानी कि पैसों की कमी की वजह से इसमें लागत में वृद्धि हो रही है और इसके पूरे करने में भी देरी हो रही है। ठीक है, तो ये चीजें हैं। और रिपोर्ट में जो सिफारिशें की गई हैं वो क्या सिफारिश की गई है कि रियल एस्टेट विनियामक प्राधिकरण के तहत अनिवार्य पंजीकरण, यानी ये हाउसिंग डेवलपर्स को उनके कार्यों और घर खरीदारों के साथ किए गए वादों के प्रति जवाबदेह बनाती है। पुनर्सुधार पैकेज, रुकी हुई परियोजनाओं को वित्तीय रूप से व्यवहार्य बनाने के लिए राज्य सरकारों द्वारा पुनर्सुधार पैकेज प्रदान किया जाता है। क्या किया था? पुनर्सुधार पैकेज प्रदान किया जाता है। रुकी हुई परियोजनाओं का वित्त पोषण करना, प्राथमिकता इसे देनी चाहिए और किफायती और मध्यम आय वर्गीय आवास हेतु विशेष विंडो यानी कि स्वामी कोष का उपयोग किया जाना चाहिए। और रुकी हुई परियोजनाओं का समाधान और कैसे कर सकते हो, तो सभी हितधारक, चाहे उसमें डेवलपर्स हो, फाइनेंसर्स हो, भूमि प्राधिकरण हो, इन सभी को हेयर कट की प्रक्रिया अपनानी चाहिए। हेयर कट के तहत किसी लेनदार को जितना बकाया अपेक्षित धन प्राप्त करना होता है उससे कम धन प्राप्त करने के लिए सहमत हो जाता है। जैसे आप बाल कटाने जाते हो तो कहते हो सर इतना ही बाल कटाना है, लेकिन सलून वाला उससे थोड़ा कम ही काटता है ताकि आप उस पर क्लेम ना करो, आप उसे कुछ बोलो ना, उसको डांटो ना कि भाई आपने बाल ज़्यादा काट दिए।
वित्त पोषण आकर्षित करने के लिए परियोजनाओं को आंतरिक रिटर्न दर में सुधार करना चाहिए और भारतीय दिवाला शोधन अक्षमता यानी कि इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड जैसी न्यायिक कार्यवाही को केवल अंतिम उपाय के रूप में अपनाना चाहिए, ये नहीं कि प्राथमिक स्तर पर आपने इसका प्रयोग कर लिया। तो ये तो थी दोस्तों आज इकोनॉमिक्स की सीरीज हमारी कंप्लीट हो चुकी है और अब हम अगली सीरीज इंटरनल सिक्योरिटी की है, या तो उसे शुरू करेंगे या फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को शुरू करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी और यहाँ तक अगर आपने देखा है तो नो डाउट आपको पसंद आई है पढ़ाने की तकनीक और हिंदी मीडियम के लिए बेहतर कंटेंट है ये, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो लाइक कर देना और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.